ऐसे ही आपका जो बेसिक मैथ का टॉप प्रैक्टिस प्रॉब्लम है वो नेक्स्ट वीक आएगा, मंडे या ट्यूसडे को। सो ध्यान रखना, ठीक है। नेक्स्ट वीक मंडे या ट्यूसडे को है इस बेसिक मैथमेटिक्स का टॉप प्रैक्टिस प्रॉब्लम, यानी कि DPP के बेस्ट क्वेश्चंस। ओके, तो चलो अभी फटाफट सेशन को शुरू किया जाए। टन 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 टन। पहले हम हमारा पेन को ओपन कर लें जरा। माशा अल्लाह, खूबसूरत। सो फटाफट आगे बढ़ा जाएगा। ओए आगे तो तो बढ़ा जाएगा अगर हम ये दबाएंगे। My self Arvind Kalia sir, जो बच्चे पहली बार मिल रहे हैं बेटा, I am HOD maths at Vedantu and best teacher award at national level 2 times back to back. And of course अगर आप भी मेरे साथ जुड़ना चाहते हो, पढ़ना चाहते हो मेरे प्यारे प्यारे भाई बहन बनके, don't forget to subscribe to the channel. वैसे भी seven point nine two K, seven lakh ninety two thousand subscriber हो चुके हैं। फटाफट इसको 8 लाख बनाते हैं तो मैं क्या एक माइलस्टोन से क्रॉस होता है, फिर हम 1 मिलियन की ओर बढ़ेंगे। सो don't forget कि फटाफट सब्सक्राइब करो, दोस्तों को भी बोलो, दोस्तों के फोन लेके सब्सक्राइब कर दो, उनको बोलो भी फटाफट इसको ऊपर लेके जाना है, 1 मिलियन क्रॉस करवाना है अब, ठीक है। And yes, do like the session and share with your friends. जैसा कि मैंने कहा, don't forget to subscribe, don't forget to subscribe. God bless you बेटा। एंड uh, फिर से याद दिला दूं, सेकंड या थर्ड, सेकंड या थर्ड मई से मेरे माइक्रो कोर्सेज दिखने शुरू होने वाले हैं। तो जो जो बच्चे सब्सक्रिप्शन ले चुके हैं ना, प्लीज सेकंड थर्ड मई के आसपास चेक करना शुरू कर देना, मेरे माइक्रो कोर्स दिखने वाले हैं। I want to see you there. Okay okay. And जिन्होंने सब्सक्रिप्शन नहीं लिया फटाफट ले लो भाई, क्योंकि जो आपको वेदांतु पे मिलने वाला है एक तैयारी, वो कहीं नहीं मिलती। और this the best platform. अगर आपने अभी तक शुरू नहीं किया है वेदांतु पे अपना पढ़ाई और सब्सक्रिप्शन, भैया you are missing out on something really big. वैसे भी टाइम ऐसा है आजकल, अगर आप एक जगह को ज्वाइन नहीं करते तो आप डिसिप्लिन्ड नहीं हो पाएंगे, थोड़ा सा मूड नेगेटिव रहता है आजकल, तो उसको पॉजिटिव बनाना है। यहाँ पे मेरे साथ एनर्जी हाई रखनी है और यहाँ पे भी आपको साथ में पढ़ना है पूरे का पूरा। इसके बारे में पूरा मैं डिस्क्रिप्शन सेशन के एंड पे देता हूं। यस और नो? यस यश, <coughs> इसका डिस्क्रिप्शन कब देता हूं? सेशन के एंड पे, राइट। तो ये सारी चीजें मैं आपको सेशन के एंड पे समझाऊंगा कि आपको सब्सक्रिप्शन ले लेना चाहिए। और ये तो अभी बताना जरूरी है ना कि बेटा बहुत सारे टॉप रिजल्ट्स हैं वेदांतु के जो कि अनमैचेबल हैं और कोई आसपास भी नहीं है, चाहे वो JEE 2021 के 100 परसेंटाइलर, चाहे 99 परसेंटाइलर की बात करें, चाहे लास्ट ईयर के JEE Advanced के नंबर ऑफ सिलेक्शंस की बात करें, कोई आसपास भी नहीं है। सो, खत्म होती बात यह है कि बेटा कुछ भी तैयार करना है, Vedantu subscription gives you access to everything. Even KVPY will be covered in the micro courses and that will be included in your subscription only. So फटाफट सब्सक्रिप्शन ले लो, डिस्क्रिप्शन में लिंक होता है, ये फटाफट क्लिक करके कोड लगाओ। सेशन के एंड पे मैं इसकी पूरी डिटेलिंग कर दूंगा कि कैसे ज्वाइन करते हैं, किसके क्या फायदे होंगे, किसको कैसे फायदा उठाया जाता है, ये सब कुछ मैं सेशन के एंड पे आपको बताऊंगा।
पॉइंट बस यही है, अगर सब्सक्रिप्शन नहीं लिया फटाफट ले लो, आपको पूरी तैयारी करनी है यूट्यूब और सब्सक्रिप्शन का हाइब्रिड बना के। ओके, ओ शाबाश। तो एवरीबॉडी सेशन शुरू किया जाए। और हां मैं फिर कह दूं, सब्सक्रिप्शन लेना जरूर है। देखो अगर आपने कहीं और पे कोचिंग ज्वाइन कर लिया गुड, फिर कुछ मत सोचो, फिर पूरा फोकस वहीं पे करो, फिर मत सोचो सब्सक्रिप्शन का, क्योंकि आपको फोकस एक ही जगह करना है। पर अगर आपने नहीं लिया है एंड you still thinking कि क्या करे क्या करे, देन डोंट डिले, फटाफट सब्सक्रिप्शन लो। You need to get one dedicated coaching, hybrid it with YouTube and then you can go ahead with everything else. Okay, but yes, कहीं ना कहीं ज्वाइन जरूर करना है। ये दो साल खराब मत कर देना कि देखते हैं देखते हैं, अभी तो टाइम है, बोनस है, अगर पेपर होते तो वैसे भी तो जून के बाद ही शुरू होता, अब तो पेपर कैंसिल हो गए। ये थॉट मत रखना, चैंपियन बनना, पॉजिटिव थॉट रखना कि टाइम बचा है तो यूटिलाइज करेंगे, अभी कभी कोचिंग शुरू करके जल्दी सिलेबस खत्म करेंगे। ओके, तो करना है अच्छे से ज्वाइन। आई शाबाश, वेरी गुड। तो चलो भाई, full full on full on energy के साथ हम Sets का शुरू कर रहे हैं। सवा दो से ढाई घंटे का सेशन होगा, पूरा Sets निपटा देंगे एंड तक। ले भाई पटाख शुरू किया जाए Sets को। तो भैया अगर Sets की बात करें, इस चैप्टर में पढ़ना क्या है पहले ये बेसिक देखो। इस सेशन में यानी कि इस चैप्टर में सबसे पहले तो आप इसका डेफिनेशन एंड टाइप्स ये देखोगे, ये आपको बिल्कुल दुखी नहीं करेगा। मैं पहले ही बता दूंगा कहां पे आपको ज्यादा स्ट्रेस रखना है, कहां पे आप इजी ले सकते हैं। ये आपको बिल्कुल दुखी नहीं करेगा, डेफिनेशन क्या होती है, टाइप्स क्या होती हैं। फिर एक चीज आएगी जिसको कहा जाता है सबसेट। ये आपको थोड़ा सा दुखी कर सकता है अगर आपने इसको अच्छे से नहीं समझा। I am telling you, यहां पे कुछ ऐसे सवाल बन जाते हैं जहां बच्चे उड़ जाते हैं अगर उन्होंने अच्छे से ना समझा हो। यहां पे आपको अच्छे से ध्यान देना है। सबसेट्स के बाद फिर शुरू हो जाएंगे ऑपरेशंस। ऑपरेशंस ऑन, वाह क्या स्पेलिंग लिखे ऑपरेशन के मैंने, माशा अल्लाह, माता रानी बहुत खुश होगी। ओहो लो जी, ऑपरेशंस। ऑपरेशन का मतलब है कि भैया अब आपने एक नई चीज पढ़ी है तो उसका कुछ अलजेब्रा होगा। जैसे आप नंबर पढ़ते हैं, इंटीजर्स, रियल नंबर, तो आप उसका एक अलजेब्रा पढ़ते हो, यानी कि ऐसे नंबर्स को ऐड कैसे करते हैं, मल्टीप्लाई कैसे करते हैं, ये अलजेब्रा होता है। वही ये Sets का अलजेब्रा है। तो आप एक नई चीज पढ़ेंगे फिर उसका अलजेब्रा सीखेंगे। यहां पे दूसरा पॉइंट आएगा जहां पे आपको ध्यान रखना है, क्योंकि मैक्सिमम जो क्वेश्चंस हैं वो यहां से निकलने वाले हैं और यहां पे खत्म होने वाले हैं। कार्डिनैलिटी, ये लास्ट टॉपिक हो जाएगा और जो क्वेश्चन बनेंगे वो कार्डिनैलिटी और ऑपरेशन से मिलके बनेंगे, जो कि आपके JEE में पूछे जाएंगे, JEE में पूछे जाएंगे। यहां तक कि स्कूल में भी मैक्सिमम सवाल यहीं से आते हैं, स्कूल में भी मैक्सिमम सवाल यहीं से आते हैं, JEE तो यहीं से पूछेगा। तो यहां पे बहुत प्यार से चीजें चलेंगी, यहां पे थोड़ा सा जोर लगाना है और यहां पे पूरे का पूरा जोर लगा देना है। This is your complete chapter, काम खत्म। मानते हो? <laughs> Yes yes, God bless you बेटा। बस यही पूरा चैप्टर है। तो चलो इसी के साथ शुरू कर देते हैं। सबसे पहले बेटा definition, a collection of well defined object. तो एक बात तो पक्का है, सेट जो है एक कलेक्शन है, collection of few objects. The only thing is well defined. Well defined होना जरूरी है। ये वेल डिफाइंड का मतलब क्या है, बहुत सिंपल सा एग्जांपल देता हूं बेटा, बहुत सिंपल एग्जांपल। एक क्लास में मान लो 50 बच्चे हैं, मैंने कहा हाँ भाई जितने भी इंटेलिजेंट बच्चे हैं वो बाहर आ जाओ। Is it well defined? Tell me in the chat. Is saying intelligent बच्चे बाहर आ जाओ, इज इट वेल डिफाइंड? नहीं, क्योंकि इंटेलिजेंट का कोई क्राइटेरिया ही नहीं है भाई। मेरा इंटेलिजेंट अलग है, तुम्हारा इंटेलिजेंट अलग है, किसी और का अलग है, तो ये वेल डिफाइंड नहीं हुआ। बट अगर मैं कह दूं ऐसे बच्चे जिनके मार्क्स 90 से 95% के बीच में है, बाहर आ जाओ, डू यू एग्री? अब ये वेल डिफाइंड है, अब ये फिक्स हो गया कि ये वाले बच्चे ही मेरे पास आएंगे। So this is called well defined और कुछ नहीं। That that criteria should be able to tell कि क्या क्या ऑब्जेक्ट आएगा, बस यही मतलब है वेल डिफाइंड का, इससे ज्यादा कोई मतलब नहीं है। तो हो गया। अब आती है बात sets के बारे में दो तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट। सबसे पहले तो डिनोट कैसे करते हैं। नॉर्मली sets को कैपिटल लेटर से डिनोट किया जाता है। नॉर्मली sets को कैपिटल लेटर से डिनोट किया जाता है। एक बच्चा कहता है सर पार्शियलिटी कर रहे हो। बेटा मैंने ये तो कहा ही नहीं कि जब मैं 90 से 95 कह रहा हूं तो वो इंटेलिजेंट होंगे, ये तो मैंने कहा ही नहीं। मैंने तो क्राइटेरिया दिया कि 90 से 95% वाले बाहर आ जाओ, मैंने ये नहीं कहा कि वो इंटेलिजेंट है, राइट। इंटेलिजेंस का मार्क्स से कोई लेना देना नहीं बेटा। आ जाओ। And elements of the set, यानी कि सेट के अंदर जो एलिमेंट्स हैं उनको स्मॉल लेटर से डिनोट किया जाता है, पहला। और ये जो है नॉर्मली एक बहुत जनरल अजम्पशन रहता है। sets के नाम हमेशा कैपिटल लेटर से दिए जाएंगे, sets के जो अंदर ऑब्जेक्ट होंगे या एलिमेंट्स होंगे उसको स्मॉल लेटर से लिखा जाएगा। ओके, अब आ गया थर्ड पॉइंट, और ये थर्ड पॉइंट आपने बेसिक मैथ में भी देखा हुआ है, यस और नो।
If A is an element of A, ऐसे लिखा जाता है। सबको याद है? Tell me in the chat. इसको पढ़ा कैसे जाता है? How do we write it? A belongs to capital A. This is how we read it. This, this symbol stands for belong. And of course, ये कोई मैंडेटरी चीजें नहीं है, ये वो चीजें जो नॉर्मली दिखेंगी आपको, मैंडेटरी नहीं है। जनरली, जनरल लिखा गया है, जनरल, ओके। बी, ये जो बी लिख दिया, ए के बाद बी, क्या करते हैं जिंदगी हमारी, ये बी है और ये सी है। बेटा सबसे इंपॉर्टेंट सी है इसमें, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट सी है इसमें। सी पार्ट पढ़ो फटाफट, फटाफट सी पार्ट पढ़ो, सबसे इंपॉर्टेंट वही है, सी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं सिंगल सिंगल एलिमेंट लिख रहा हूं, ए ए बी सी। जरा मुझे चैट में बताओ इसमें कितने एलिमेंट्स हैं, इसमें कितने एलिमेंट्स हैं। अंजू बेटा ये सारी क्वेरी सेशन के एंड पे, ओके, क्वेरी जितनी भी है सेशन के एंड पे करेंगे। सब्सक्रिप्शन के बारे में, सब्सक्रिप्शन के बारे में बिगिनिंग में मैं हल्का सा बताता हूं, सेशन के एंड पे सारी क्वेरीज लेता हूं, पूरा एक्सप्लेन करता हूं। ड्यूरिंग द सेशन पूरा फोकस यहां पे होना चाहिए और कहीं नहीं। अब बताओ, जैसा कि मैंने कहा sets के अंदर एलिमेंट को रिपीट नहीं किया जाता, तो अगर ऐसा लिख भी दिया गया है, अगर लिख भी दिया गया है, इसका मीनिंग यही है, इसका मीनिंग यही है। Is the idea clear? हाँ सर, अच्छा ये दो बार लिखा था, दो बार तो लिख ही नहीं सकते, तो अगर लिख भी दिया है इसका मीनिंग यही है तो यही माना जाएगा। Idea clear? तो we do not repeat elements in the set. Okay sir, ये तो समझ आ गया। सर ये आपने करली करली ब्रैकेट क्यों लगाई, ये टेढ़ी मेढ़ी सी ब्रैकेट? बेसिक मैथ याद करो, वहां मैंने सिखाया था ना कि जब सिंगल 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 एलिमेंट लिखने होते हैं तो करली ब्रैकेट लगाई जाती है। यस और नो? एग्जैक्टली जीनियस युवा, गॉड ब्लेस यू। जब सिंगल सिंगल एलिमेंट लिखे जाते हैं तो करली ब्रैकेट लगाते हैं, इसलिए मैंने करली ब्रैकेट लगाई। आ जाओ आगे। भैया sets को हमने समझ लिया, अब उसको लिखना कैसे है, मैं तुमको कैसे बताऊंगा कि मेरे sets में कौन से एलिमेंट हैं? How will I describe my set, right? Meaning समझा, अब लिखेंगे कैसे भैया? या तो sets के एलिमेंट को ब्रैकेट में लिख दो, जैसे कि ये रहा भैया, इस सेट में पांच एलिमेंट हैं, ए ई आई ओ यू। ऐसे लिखने को कहते हैं रोस्टर फॉर्म। तो रोस्टर फॉर्म सबसे आसान फॉर्म हो गई, बस एलिमेंट को लिख दो। दूसरी होती है सेट बिल्डर फॉर्म, यानी कि सेट में एलिमेंट जो है उसको खूबी से बताओ, कैरेक्टरिस्टिक से बताओ। Elements are told by telling the property और कैरेक्टरिस्टिक दे फॉलो।
इसको पढ़ना कैसे है सुनो, इसे पढ़ा जाएगा इस सेट में एलिमेंट्स हैं x, ये डबल डॉट को पढ़ा जाएगा such that, such that x is a vowel. तो अगर मैं तुमको बता दूं x such that x is a vowel, तो तुम भली भांति समझते हो ना कि ये x जो है या तो a होगा या e या i या o या u। Do you agree? ये और ये एक ही चीज को लिखने के दो अलग अलग तरीके हैं। ये ज्यादा स्ट्रेट फॉरवर्ड है, ये थोड़ा सा कैरेक्टरिस्टिक से है। साउंड लो, साउंड लो होना तो नहीं चाहिए, आप कहते हो तो मैं लेवल बढ़ा देता हूं, बट साउंड लो यहां पे होना नहीं चाहिए था। चलो कोई बात नहीं, हम साउंड को बढ़ा देंगे बेटा, हमारे पास बहुत कैपेसिटी है साउंड को बढ़ाने की। ये देखो अब हम साउंड को फुल कर देंगे, अब साउंड और हाई हो जाएगी। चलो अब सुनो मेरी बात, एक बात सुनो सर, अगर मेरे पास इतना आसान तरीका था तो फिर मैंने ये कॉम्प्लिकेट तरीका उठाया ही क्यों? फिर मैंने ये कॉम्प्लिकेट तरीका उठाया ही क्यों? देखो भाई, कहां गया मेरा पेन? इधर है मेरा पेन, आ गया मेरा पेन। यार ये आसान तो है, पर अगर मेरे को बहुत सारे एलिमेंट लिखने हैं तो कैसे लिखूंगा? बहुत सारे एलिमेंट लिखने हैं। फॉर एग्जाम्पल देखो, x such that, x such that x is odd, या x equal to two n plus one where n belongs to natural number. जब मैं ऐसा लिखता हूं x such that x is 2n plus 1 where n is natural number, do you understand? इसमें बहुत सारे नंबर आएंगे, यस और नो? n को 1 पुट करो 3 बनेगा, n को 2 पुट करो 5 बनेगा, n को 3 पुट करो 7 बनेगा, बहुत सारे नंबर आएंगे। लिख लो यहां पे फिर बेटा, लिखते रहो। अब मैं क्या लिखते रहो, रातें रातें बीत जाएंगी, ये नहीं खत्म हो रहा, ये नहीं खत्म हो रहा, राइट? तो इसलिए ये भी कुछ जगह पे बहुत जरूरी है। ये अलग बात है कि रोस्टर फॉर्म वाले भी ना स्कीम लगाते हैं, स्कीम वो कहते हैं सर जी पैटर्न तो यही है ना, तो तीन एलिमेंट लिख के आगे डॉट डॉट लगा देंगे, तो डॉट से समझ लेंगे कि सेम पैटर्न चल रहा है। जुगाड़ लगाने में कोई पीछे नहीं आता, जुगाड़ इसने भी लगा दिया। आगे चलो, तो जरा फटाफट प्रैक्टिस कर लेते हैं लिखने के तरीके की। लो अब तुम मुझे बताओ ए जो है वो किससे मैच करता है? यहां पे कुछ एलिमेंट्स लिखे गए हैं और यहां पे सेट बिल्डर फॉर्म लिखी गई है, तो बताओ ए किससे मैच करता है, फटाफट बता दो। गब्बर गब्बर इज बैक बेटा, सब होगा, टेंशन मत लो, बस सब होगा, बस तुम्हें अच्छे से पढ़ना है। बच्चे कह रहे हैं टू से मैच करता है। लो जी, x such that x is natural and x is a divisor of four. भैया फोर के नेचुरल नंबर डिवाइजर वन है, टू है, फोर है, बिल्कुल ठीक है बेटा, बिल्कुल मैच करता है, बिल्कुल सेम, ना कुछ कम ना कुछ ज्यादा। अच्छा अब बी पे आ जाओ, बी का आंसर क्या है? Two comma three. Two comma three क्या है?
लेटर तो है ही नहीं। नेचुरल नंबर लेस देन सेवन नहीं भैया, वो तो वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स आ जाएंगे, ये भी नहीं है। ये लग रहा है वन, हाँ, x is a prime divisor of six, two and three जो होते हैं सिक्स के प्राइम डिवाइजर हैं। वेरी गुड। अब ये बताओ, ये अच्छा है, सी किस पे जा रहा है? सी किस पे जा रहा है? सी अच्छा है, सी किस पे जा रहा है? बच्चे कह रहे हैं थ्री और फाइव, थ्री और फाइव, नन, नन भी आ रहा है, थ्री, एग्जैक्टली थ्री। सर सही में क्या इसमें, अब देखो जरा, क्या उसमें एम है? सर है, एम तो है। क्या उसमें ए है? है। क्या टी है? है। एच है। ई, ई, ई है। सर एम दो बार है। यार मुझे चैट में बताओ, यहां तो एम दो बार है, यहां पे एम एक बार है, ये नाइंसाफी नहीं है? Tell me in the chat. यहां पे एम दो बार, वहां पे एक बार, ये तो नाइंसाफी है यार, ये तो नाइंसाफी है। नहीं है क्या नाइंसाफी? नहीं सर, आई शाबाश सर जी, सेट में एलिमेंट्स को रिपीट नहीं किया जाता, तो एम को दो बार नहीं लिखा जाएगा। ओके, ए भी सेम रिपीट हो गया, टी भी सेम रिपीट हो गया, आई, आई है, सी, सी है, एस, एस भी है। सर ये भी तो है, नहीं, एल बैठा बेटा, यहां पे एल है, इसमें एल नहीं है। Do you understand that? ये वो नहीं सेम, इसमें एल है, उसमें एल नहीं है। सो यहां से सेट बिल्डर फॉर्म का थोड़ा सा मीनिंग पता लग गया और ये पता लग गया कि कैसे देखा जाता है। तो एक आधा तुम भी बता दो, एक आधा तुम भी बता दो। ले भाई अब ये तुम बताओ, ए, ये बताओ, मैं आधा लिखूंगा आधा तुम लिखोगे। इस चीज को रिप्रेजेंट करना है सेट बिल्डर फॉर्म में। तो मैंने कहा एक्स सच दैट, यार इसमें कौन से एक्स हैं? One two four eight six thirteen thirty two sixty four, two की पावर्स लग रही है, टू की powers, what you say, power of two लग रहा है। X such that x is equal to two power n, but क्या सारी पावर्स हैं? टेल मी द चैट, क्या सारी पावर्स हैं? नहीं सर, टू पावर जीरो, टू पावर वन से लेके टू पावर सिक्स तक है। Where n, where n is equal to zero, one, two, three, four, five, six, पहली सिक्स पावर्स है। अब सुनो मेरी बात, ये जो मैंने अंग्रेजी लिखी है ना, ये अंग्रेजी लिखने का तरीका आपका अलग हो सकता है। ये कतई जरूरी नहीं है कि आपको ऐसी ही अंग्रेजी लिखनी है। आपका अगर दिल करता तो आप इसको ये भी लिख सकते थे, where N is whole number, क्योंकि जीरो से शुरू हो रहा है, whole number and n is less than equal to six. Do you agree? ये दोनों सेम ही हैं, सारे whole number less than equal to six. तो ये अंग्रेजी कैसे लिखी गई है ये बिल्कुल भी फर्क नहीं पड़ेगा, बट यस एग्जैक्टली यही चीज इसके बराबर होनी चाहिए। एक बच्चा कहता, एक बच्चे के दिल में आया, सर ये 64 के डिवाइजर भी तो हैं, ये 64 के डिवाइजर भी तो हैं। Tell me in the chat, क्या ये 64 के सारे डिवाइजर हैं? क्या ये 64 के सारे डिवाइजर हैं या कुछ कम ज्यादा है? Let us see, 1 2 4 8 16 32, मेरे ख्याल से सारे डिवाइजर हैं। कोई बच गया क्या? कोई बच गया क्या डिवाइजर? देखो जरा, मेरे को लग रहा है सारे डिवाइजर हैं, मेरे को लग रहा है ये तो 64 के सारे डिवाइजर हैं एग्जैक्टली। तो मैं इसको ऐसे भी लिख सकता था, x such that x is divisor of 64। किस किस को समझ आ गया कि एक ही चीज को लिखने के डिफरेंट तरीके हो सकते हैं? द ओनली थिंग इज, जब लिखो तो एग्जैक्टली यही मिलना चाहिए, ना ज्यादा ना कम, ना ज्यादा ना कम। क्रिएटर बिल्कुल सही कहता है सर, बेटर होगा अगर आप लिख दो पॉजिटिव डिवाइजर। बात तो सही है, हम पॉजिटिव डिवाइजर की बात करते हैं यहां पे। बहुत बढ़िया, तो मैं कहा तुम चैंपियन बन चुके हो तो इसका जवाब भी दो। अब ये डॉट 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 जा रहा है, ध्यान से देख लो, ये जा रहा है डॉट डॉट डॉट, ये जा रहा है dot dot dot. X such that क्या लिखे जाए, one upon one, one upon two, one upon three, one upon four. यार वन बाय एन जैसा नहीं है, वन बाय एन जैसा नहीं है, देखो जरा ध्यान से। ओ अर्श बेटा, जीरो होल नंबर होता है, zero is a whole number, ध्यान रखो। ऊपर वन है, नीचे एन है। अच्छा, x is equal to one by n, n कुछ भी है क्या? या एन पे भी कुछ होना चाहिए ना। एन कैसा है? एन नेचुरल नंबर है। One by one, one by two, one by three, one by four, so on to where n is natural number, n is natural number. मैं क्या आ गया मजा, आ गया मजा, कुछ भी ज्यादा नहीं कुछ भी कम नहीं। ऐसा पढ़ते पढ़ते एक बच्चे के दिमाग में आया, सर जो पिछला सवाल था तो क्या उसके दो आंसर होंगे, ये भी ये भी? बेटा आपने एक ही लिखना है, ये बस लिखने के तरीके अलग-अलग हैं, बट मिल तो यही रहा है, राइट। हो सकता है एक बच्चा आए जो इसी को एक और तरीके से भी लिख दे, तो आपको एक कोई भी लिख देना है जो एग्जैक्टली इसी को रिप्रेजेंट करे। शाबाश। अब चलो आगे, ये हो गया, तो लिखना तो आ गया, लिखना तो आ गया, अब लिखने की कोई टेंशन नहीं है। Very good.
अब आगे चलो, ये देखो जरा, ये थोड़ा अलग सी तरह का लग रहा है। अब उसने सेट बिल्डर फॉर्म दी है, आपको रोस्टर में आना है। सर ये तो इजी होगा ना, नॉर्मली तो सेट बिल्डर लिखनी मुश्किल है। अब उसने कंडीशन दे दी है, हमने बस बताना एलिमेंट क्या क्या आ रहे हैं। सबसे आसान तो रोस्टर फॉर्म ही होती है, सिंपल एलिमेंट ही लिखने होते हैं। तो देखो क्या सिंपल मैं एलिमेंट लिख पा रहा हूं, देखो जरा क्या सिंपल एलिमेंट लिख पा रहा हूं, बताओ जरा क्या लिख पा रहा हूं। देखिए जरा, x सच दैट, यहां तो ब्रैकेट पहले ठीक करो ओए, x square plus seven x minus eight equal to zero and x is real. ऐसा कौन सा रियल नंबर है जिसको सेटिस्फाई करता है? और फटाफट बताओ, ऐसा कौन सा रियल नंबर है जिसको सेटिस्फाई करता है? माइनस एट वन, अच्छा जी x प्लस सेवन है, सॉरी x प्लस एट है और x माइनस वन, ये इसके फैक्टर बन गए। तो यहां से x आ गया माइनस एट और वन, बिल्कुल सही। ऐसे दो नंबर हैं जो इस क्राइटेरिया को सेटिस्फाई करते हैं, इस क्राइटेरिया को। अब मैं गेम में हल्का सा ट्विस्ट लाऊंगा, सही जवाब देना, सही जवाब देना। इसका तो आंसर आ गया सर जी, आंसर आएगा करली ब्रैकेट में वन और minus eight. Curly bracket, single single element लिख रहे हो, सिंगल एलिमेंट हमेशा करली ब्रैकेट में लिखेंगे। मुझे एक छोटा सा जवाब दो, अगर मैं इसमें हल्का सा चेंज कर देता, मैं रियल की जगह पर नेचुरल नंबर कर देता, तो मेरा आंसर क्या आता है बताओ? तो मेरा आंसर क्या आता? तो मेरा आंसर क्या आता? वन आता, बिल्कुल, क्योंकि x की वैल्यू दो आई, बट मुझे एक और कंडीशन भी है कि वो नेचुरल होना चाहिए, ये नेचुरल नहीं है। अब मैं एक और ट्विस्ट लेके आ रहा हूं, ध्यान से बताना, छोटा सा ट्विस्ट और लेके आ रहा हूं। अगर मैं यहां पर, अब सोच के, अब सोच के, अगर मैं यहां पर कंडीशन लगाता x belongs to real number and x is greater than two, अब बताओ आंसर क्या आता? X रियल है और वो टू से बड़ा है, तो आंसर क्या आता? सर जी कुछ भी ना आता, कुछ भी ना आता, कुछ भी नहीं आता, कुछ भी नहीं आता। ऐसा कोई x है ही नहीं जो इसको सेटिस्फाई कर जाए। तो इस केस में आंसर लिखते x बिलोंग्स टू, क्या लिखते? मुझे पता है कुछ ने पढ़ लिया वो फाइव बोल रहे हैं, जिन्होंने नहीं पढ़ा सुनो, मैं ये बोलता खाली ब्रैकेट, खाली ब्रैकेट लिख सकता हूं ना बेटा। ये बीच में डॉट लगाया ताकि आपस में मिल ना जाए, इनका आपस में प्रेम ना शुरू हो जाए, तो थोड़ा डिफरेंस रखने के लिए डॉट लगा दिया बीच में। इसका मतलब कि x कुछ नहीं हो सकता, कोई वैल्यू ही नहीं है x की। इसको क्या कहते हैं फॉर्मली वो सब आएगा, बट सबको मीनिंग समझ आ गया। एक बच्चा हंस रहा है कि सर प्रेम भाव की बातें कर रहे हैं, बेटा प्रेम भाव तो होना चाहिए, है ना, प्यार मोहब्बत पूरी रखनी चाहिए जिंदगी में। चलो अब आगे चलते हैं हम।
मैं नल सेट या फाई की बात नहीं कर रहा बेटा, मेरे को नहीं पता नल सेट क्या है फाई क्या है, अभी पता लगेगा दो मिनट में, मुझे नहीं पता। मैं तो ये बता रहा हूं कि कुछ नहीं आ रहा तो खाली ब्रैकेट लिख दी मैंने, खाली ब्रैकेट मतलब कुछ भी नहीं आ रहा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। टाइप्स ऑफ सेट मैंने बताया था, सबसे पहले डेफिनेशन ऑफ सेट, फिर आएगा टाइप्स ऑफ सेट। सबसे इजी टॉपिक है, सबसे इजी टॉपिक। ले फटाफट नल सेट और एम्प्टी सेट चैट में बताओ। Do I need to tell you what is empty set, null set और void set? Do I need to tell you, या तुमको पहले से पता है? सर जी पहले से ही पता है, आपने अभी अभी जिक्र किया, अभी जस्ट जिक्र किया जिसमें कुछ नहीं होता। A set which does not contain any element is called null set, empty set और void set। ये दो इसकी नोटेशंस हैं, बीच में डॉट भी डालते हैं यहां पे, ठीक है जी। इनका प्रेम भाव नहीं शुरू होना चाहिए, बीच में डॉट लगा के थोड़ी दूरी रखनी है। इसे पढ़ा जाता है फाई, क्या पढ़ते हैं? फाई। तो फाई बोल देते हैं, एम्प्टी सेट बोल देते हैं, ऐसे डिनोट करते हैं। कितनों को समझ आता है कि हाँ यार ये जो है एक एम्प्टी सेट है? चैट में बताओ कितनों को समझ आता है कि ये एक एम्प्टी सेट है। X such that two x square plus one is zero and x is real. वो कोई ऐसा रियल नंबर होता है जिसके लिए जीरो बन जाए? नहीं सर, क्या बात कर रहे हो, एक्स स्क्वायर नेगेटिव तो हो ही नहीं सकता। क्या ऐसा कोई रियल नंबर है जिसका स्क्वायर नेगेटिव आ जाए? अरे नहीं सर, बिल्कुल नहीं सर, बिल्कुल नहीं सर, एक्स स्क्वायर कभी माइनस हाफ नहीं होता रियल के लिए, रियल के लिए बिल्कुल। तो ऐसे ही सेकंड एग्जांपल भी हो गया। मैं क्या बल्ले, जरा इसको देखें, तुमको बहुत मजा आने वाला है। यहां पे मैं तुम्हारा एक बेस बनाने वाला हूं अगली चीज का, तो ध्यान से सुनना। मैं ये ऑप्शन ठीक कर दूं जरा, माइनस फोर थ्री फोर। इस सवाल को पढ़ो और बताओ आंसर क्या है। यहां पे तुम्हारा मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट क्लियर करूंगा जो कि आगे जाके जस्ट टेन मिनट्स के बाद, टेन नहीं सॉरी थर्टी मिनट्स के बाद बहुत काम आने वाला है, तो जरा ध्यान से सुनना। पढ़िए सवाल को। बच्चे कह रहे हैं ए और बी, ए और बी में लड़ाई चल रही है, ए और बी में लड़ाई, A B A B A B A B B B B B B B B B A A A okay. आओ देखें, आओ देखें, सुनो मेरी बात। X such that x is real, चलो रियल नंबर की बात हो रही है। X square is 16, that is x equal to 4 और minus four, and and x equal to 3। बेटा एंड का मतलब क्या होता है जरा बताओ, एंड का मतलब, एंड का मतलब बताओ जरा चैट में।
याद रखना मैथमेटिक्स में, मैथमेटिक्स में एंड का मतलब होता है साइमल्टेनियसली, एंड का मतलब होता है साइमल्टेनियसली। ये मैंने एक बहुत बड़ी बात बताई है जो कि तुम्हारे आगे जाके बहुत सारे दुख खत्म करने वाली है। अब मुझे आंसर बताओ, ऐसा एक्स बताना है जिसके लिए ये और ये साइमल्टेनियसली हो जाए, दोनों एक साथ हो जाए। अब बताओ आंसर, दोनों एक साथ हो जाएं, ऐसा एक्स बताओ। हाँ, अब आ गए मैक्सिमम बच्चे ऑप्शन ए पे। सर ऐसा कोई एक्स नहीं है जिसके लिए ये दोनों इकट्ठे हो जाएं। ये होता है फोर या माइनस फोर पे और ये होता है थ्री पे। क्या कोई ऐसा एक्स है जिसके लिए दोनों ही होल्ड कर जाएं, साइमल्टेनियसली होल्ड कर जाएं? ना ना सर, ऐसा एक्स तो नहीं है। वो ग्रीन वाला अलग एक्स पे खुश है, ब्लू वाला अलग एक्स पे खुश है। ऐसा एक्स कोई नहीं है जो दोनों को साइमल्टेनियसली खुश कर दे। बस याद रखना, एंड का मतलब चैट में लिख दो, फटाफट लिखो एंड मींस साइमल्टेनियस, फटाफट लिख दो एंड मींस साइमल्टेनियस, फटाफट चैट में लिखो, लिख दो चैट में एंड मींस साइमल्टेनियस। ये बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है जो अभी आपको आधे घंटे बाद एक नजारे दिखाने वाला है। बहुत बढ़िया, चलिए आगे, आगे आ जाओ, आगे आ जाओ। सिंगलटन सेट, सिंगलटन सेट, बहुत बढ़िया, नाम ही बता रहा है, a set containing single element. जिस सेट में सिंगल एलिमेंट होता है उसको सिंगलटन सेट कहा जाता है। सिंगलटन सेट यानी कि इस सेट में एक ही एलिमेंट है। अब आप मुझे चैट में बताएंगे, आपको मजा आने वाला है। डू यू एग्री इस सेट में एक ही एलिमेंट है? डू यू ऑल एग्री इस सेट में एक ही एलिमेंट है? बस आगे नहीं जाना, जितना मैं कह रहा हूं उतना बताओ, यस और नो। अच्छा, अब मुझे यह बताओ इस सेट का एलिमेंट क्या है, इस सेट का एलिमेंट क्या है ये बताओ, एलिमेंट बताओ, एलिमेंट, ओनली एलिमेंट बताओ। Z है, तो इस सेट का जो एलिमेंट है, एलिमेंट या ऑब्जेक्ट कह लो, वो है Z। ठीक है बेटा, ठीक है। एक काम करो, ये बताओ इस सेट का एलिमेंट बताओ, इस सेट का एलिमेंट बताओ, एलिमेंट बताओ क्या है? सर जी जीरो है, जीरो, ऐसे इन्वर्टेड कॉमा भी लगाते हैं। अब चल रहे हैं इंटरेस्टिंग केस की ओर, अब चल रहे हैं इंटरेस्टिंग केस की ओर। ये अब जरा तुम्हें दिमाग लगाना है, दिमाग। इस सेट का एलिमेंट बताओ। अब दिमाग लगना शुरू हो रहा है। सेट का एलिमेंट मतलब जो भी इस ब्रैकेट के अंदर है वो एलिमेंट है। फाई, इससे पहले कि मैं आगे जाऊं, सोच के हां बोलना, डू यू एग्री इस सेट का जो एलिमेंट है वो अपने आप में एक सेट है? यस और no, tell me in the chat. इस सेट का जो एलिमेंट है वो अपने आप में एक सेट है, यस और no? It is like, it is like कि यार ये बोरी ना, ये बोरी, बोरी समझ तो बड़ा सा बैग, ये बड़ा सा बैग मेरा एक सेट था और इसके अंदर एलिमेंट क्या था? Another bag, another bag. Am I clear? So element can be anything. अब तुम्हें अगले में डाउट नहीं होना चाहिए। अब तुम मुझे बताओ, डू यू एग्री ये जो सेट है उसका जो एलिमेंट है वो अपने आप में एक बैग है जिसके अंदर ये कुछ एलिमेंट्स पड़े हुए हैं। ये इस सेट का एक एलिमेंट है। आता है समझ? ये रहा, बहुत बढ़िया। सो ऑलवेज रिमेंबर नाउ। अब सुनो मेरी बात, मैं इस कंसेप्ट को क्लियर करने लगा हूं। जब भी मैं सेट के एलिमेंट की बात करता हूं तो भैया इस ब्रैकेट के अंदर जो जो बैठा है कॉमास लगा के वो सारे उसके एलिमेंट्स होंगे, सारे उसके एलिमेंट होंगे। मेरी बात सुनो, मैंने यहां लिखा वन, यहां पे लिखा टू और यहां पे लिखा one. Can you understand now? बहुत ध्यान से सुनना। इस सेट में जब मैं कह रहा हूं इस सेट में, आई I mean mean, ये जो ब्रैकेट लगी है, इस सेट में टोटल तीन एलिमेंट हैं और वो एलिमेंट्स क्या क्या हैं? पहला एलिमेंट, बहुत ध्यान से सुनना, गड़बड़ हो जाएगी वरना। इस सेट में तीन एलिमेंट हैं, वो एलिमेंट्स क्या क्या हैं? पहला एलिमेंट है नंबर, एक नंबर है वन, वो इसका एलिमेंट है। दूसरा एलिमेंट क्या है? एक नंबर है टू, वो इसका एलिमेंट है। तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट, तीसरा एलिमेंट क्या है? तीसरा एलिमेंट एक सेट है जिसके अंदर वन बैठा हुआ है, एक सेट है जिसके अंदर वन बैठा हुआ है। आ गया समझ? तो भैया जो एलिमेंट होते हैं ना वो कुछ भी हो सकते हैं, वो नंबर भी हो सकते हैं, वो अपने आप में एक सेट भी हो सकता है।
एग्जैक्टली। इसको अभी दिमाग में रखो, अभी इसका बहुत इंटरेस्टिंग एप्लीकेशन आने वाला है। अब आगे बढ़ते हैं, चलो। सो फाइनाइट सेट, अब वही बात है, अगर किसी सेट में जो नंबर ऑफ एलिमेंट है वो फाइनाइट है तो उसको फाइनाइट सेट बोल देते हैं। भैया कोई एलिमेंट नहीं है, जीरो एलिमेंट। अच्छा भैया पांच एलिमेंट हैं, छह एलिमेंट हैं, तो जिस सेट में फाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट होते हैं उसको फाइनाइट सेट बोलते हैं। एंड ये लास्ट लाइन पढ़िए जरा, ये लाइन पढ़िए, जितने एलिमेंट होते हैं उसको कहा जाता है कार्डिनैलिटी ऑफ सेट, और उसको डिनोट करते हैं ओ देन ब्रैकेट में ए या फिर एन ब्रैकेट में A, N of A O of A, ऐसे पढ़ा जाता है इसको। तो जरा मुझे पीछे की ओर चलते हैं, मुझे जवाब दीजिए बच्चा, इसका कार्डिनैलिटी क्या है? कार्डिनैलिटी क्या है बताओ? इसका कार्डिनैलिटी कितने एलिमेंट हैं इसके अंदर? एक एलिमेंट है सर, बहुत बढ़िया, सोच के जवाब दो। इसका कार्डिनैलिटी बताओ, इसका कार्डिनैलिटी कितने एलिमेंट हैं? थोड़ी सी गलती हो सकती है बट मैं बता रहा हूं जो पहला थॉट आएगा वो सही आएगा, बिल्कुल सही आया, थ्री। इसका कार्डिनैलिटी थ्री है, इसमें ये, ये और ये तीन एलिमेंट हैं। So cardinality just mean number of elements. अब मैं पूछ रहा हूं एक ट्रिकी क्वेश्चन, सोच के जवाब देना। अब मैं पूछ रहा हूं एक ट्रिकी क्वेश्चन, कार्डिनैलिटी ऑफ बताओ वन कॉमा वन कॉमा टू, बताओ कार्डिनैलिटी क्या है? हरीश बेटा मैनुअल से आ, आपने ऑटो रेजोल्यूशन किया होगा, उसको मैनुअल करो और रेजोल्यूशन को बढ़ाओ। टू है, वेरी गुड भैया, इसको दो बार नहीं गिनना, इसको एक ही बार गिनना है। एलिमेंट्स में सेट को रिपीट नहीं किया जाता, तो ये एक ही है, देन दूसरा ये है, छा गए, तो मीनिंग हो गया क्लियर। तो आप जवाब दे दो, फटाफट जवाब दे दो। मैं क्या, अब तो तुम्हें सबको सही जवाब देना है, सबको सही जवाब देना है, कोई गलत नहीं करेगा, कोई भी गलत नहीं करेगा, कोई मेरे जाल में फंसेगा नहीं। वेरी गुड, एक बच्चा मेरे जाल में फंस गया जिसने फोर बोल दिया, एक बच्चा फंसा बस मेरे जाल में, बाकी सबने सही जवाब दिया। इसके एलिमेंट्स क्या हैं? इसका पहला एलिमेंट है नंबर वन, एक नंबर है वन। इसका दूसरा एलिमेंट क्या है? एक नंबर है टू, एक नंबर है टू। इसका तीसरा एलिमेंट क्या है? यहां पे आता है इंटरेस्ट। इसका तीसरा एलिमेंट है एक सेट जिसके अंदर थ्री कॉमा फोर है। तो इसमें कितने एलिमेंट्स हुए? तीन। ये अलग बात है कि उन तीन एलिमेंट में से एक एलिमेंट अपने आप में सेट है, होगा, पर इसके एलिमेंट कितने हैं? इसके एलिमेंट सर इसके एलिमेंट तो तीन ही हैं, तो आंसर आएगा थ्री। तो जब आपको पूछा जाए कि एलिमेंट, तो भैया आपने इसको दो नहीं गिनना, आपने इसको दो नहीं गिनना, क्योंकि ये पूरा एक एलिमेंट है सेट का, ये पूरा एक एलिमेंट है सेट का। अक्षय आपको क्लियर हो गया? फटाफट बोल दो। एग्जैक्टली मयंक, अक्षय आपको क्लियर है पॉइंट? फटाफट बोल दो। शाबाश। सो जब भी एलिमेंट्स की बात की जाएगी, सेट के अंदर, सेट के अंदर कॉमास के साथ जो लगा होगा वो एक एलिमेंट होगा। अब वो एलिमेंट अपने आप में एक सेट आ जाए अलग बात है, पर है तो ये पूरा एक एलिमेंट ऑफ ए। शाबाश, आ गए नजारे। तो मैंने कहा आंसर आ गया थ्री। अब तुमको थोड़ा कंफ्यूज करूं, नजारे और लेके आऊं, ले भाई थोड़े से और नजारे लेते हैं। मैंने ए को लिया, अब सोच के जवाब देना, नजारे लेने लगा हूं। वन सेट वन एम्प्टी। अब बताओ कितना है कार्डिनैलिटी? मैं देखूं जरा, तुम कंफ्यूज तो नहीं होते? बताओ बताओ फटाफट, व्हाट इज द कार्डिनैलिटी? वही दिल खुश कर दिया मेरा यार, दिल खुश कर दिया। थ्री, ओ बल्ले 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 बल्ले, मैं क्या मजा आ गया। अब तुमने क्योंकि मजा दे दिया तुमको, मैं एक लेवल और ऊपर लेके जाऊंगा अभी। इस सेट में, व्हेन आई से इस सेट में, यानी कि इन दो ब्रैकेट्स के अंदर, व्हेनेवर आई से इस सेट में, I mean in दोनों के अंदर, तो इन दोनों के अंदर पहला एलिमेंट है एक नंबर, एक नंबर है वन, वो इसका एलिमेंट है। दूसरा एलिमेंट है एक सेट, कौन सा सेट? ये वाला सेट। और तीसरा एलिमेंट क्या है? एक और सेट जो कि एम्प्टी है, बट इसका तो एलिमेंट है ना। किसने कहा कि आप एम्प्टी सेट को जीरो बना दो? एम्प्टी सेट भी एक बैग है, बस ये कि वो खाली बैग है। तो अब आप बताओ इस ग्रीन वाले बैग के अंदर कितनी चीजें हैं? एक नंबर है, एक बैग है जिसके अंदर वन पड़ा हुआ है, और एक बैग है जो खाली है। तो टोटल तो तीन चीजें हैं इस सेट के अंदर। अब तुमको आए नजारे, एक लेवल और ऊपर जाना तो बताओ, तुमको और नजारे दिलाता हूं। बताओ एक लेवल और ऊपर जाना है? तुम कहोगे तो जाएंगे वरना नहीं जाएंगे। तुम बताओ एक लेवल और ऊपर जाना है, और नजारे कराऊं तुमको? यस, तो आ जाओ फिर, हिम्मत रखनी, डरना नहीं। अच्छा ये लो फिर, अब ये पकड़ो बी, और नजारेदार। वन सेट वन सेट। मैं कलर चेंज करता हूं ताकि तुमको और मजा आए।
ये अब बताओ कार्डिनैलिटी क्या है? मैं क्या नजारे अनलिमिटेड। अब बताओ कितने एलिमेंट्स हैं, कितने एलिमेंट्स हैं? तुम समझ चुके हो, कैच तुमने कर लिया है अब, शाबाश। थ्री एलिमेंट्स हैं, थ्री एलिमेंट्स। क्यों? जरा देखें इसके अंदर कौन कौन से एलिमेंट। आ जाओ भैया, ये जो एक सेट है ग्रीन, इसके एलिमेंट क्या है, ध्यान से सुनना। इसका पहला एलिमेंट है एक नंबर, एक नंबर है वन। दूसरा एलिमेंट है एक सेट जिसके अंदर वन बैठा हुआ है, और तीसरा एलिमेंट है एक सेट जिसके अंदर एक सेट बैठा हुआ है। आए नजारे भैया, एक होता है एक बैग और एक होता है बैग के अंदर दूसरा बैग। तो समझते हो ना, ये दोनों चीजें अलग-अलग हैं, ये दोनों चीजें अलग हैं। ये एक नंबर है, ये बैग के अंदर नंबर है, और ये बैग के अंदर एक और बैग, उसके अंदर वन बैठा हुआ है। तो ऐसे जितने मर्जी नजारे ले जाओ। तो अब मैं तुम्हें समझ गया कि तुमको पॉइंट क्लियर हो गया है। अब चलो आगे, इनफाइनाइट सेट, भाई जिसमें बहुत सारे एलिमेंट हो, जिसमें बहुत सारे एलिमेंट हो, इनफाइनाइट एलिमेंट हो, इसका कोई इज्जत ही नहीं है। आगे चलो, इक्वल एंड इक्विवेलेंट, इसकी भी कोई इज्जत नहीं बेटा, कोई इज्जत नहीं है। इक्वल का मतलब होता है डिट्टो सेम, डिट्टो सेम। कितनों को समझ आता है ए बी और सी डिट्टो सेम है? Tell me in the chat, do you all agree A B और सी डिट्टो सेम है, डिट्टो सेम है। यस, तो ये होता है इक्वल। इक्वल मतलब डिट्टो सेम। दूसरा डेफिनेशन है इक्विवेलेंट। इक्विवेलेंट का सेम होने से कोई रिलेशन नहीं है। इक्विवेलेंट का मतलब है कि उनकी कार्डिनैलिटी सेम होनी चाहिए, इक्वल कार्डिनैलिटी, कार्डिनैलिटी सेम होनी चाहिए। इसकी कार्डिनैलिटी क्या है सर? थ्री, इसमें तीन नंबर है, तीन एलिमेंट। इसकी कार्डिनैलिटी क्या है सर? इसकी भी थ्री, तीन एलिमेंट है। तो ये दोनों जो है इक्विवेलेंट हैं, ये दोनों जो है इक्विवेलेंट हैं। सो इक्विवेलेंट जस्ट मीन कि नंबर ऑफ एलिमेंट्स सेम थे, वो एलिमेंट क्या है उसका कोई मतलब नहीं। इक्वल का मतलब डिट्टो सेम, सब कुछ सेम होना चाहिए, कोई फर्क ही नहीं होना चाहिए। बहुत बढ़िया, आगे चलो। अब आता है सबसेट। जो शुरू से बैठे हैं, याद है ना मैंने कहा था यहां पे आके सबसे पहले जोर लगना शुरू होगा, मैंने कहा था यस, वो जोर आपका थोड़ा सा कम हो जाएगा अगर आपने पिछले वाले जो नजारे लिए ए और बी के, वो आपने समझ लिए।
तो एक बच्चा कहता सर इसका मतलब इक्वल सेट तो हमेशा इक्विवेलेंट होंगे। बिल्कुल बेटा बिल्कुल। अब आ जाओ सबसेट पे, डेफिनेशन को ध्यान से समझो पहले, इससे पहले कि मैं डेफिनेशन को प्रॉपरली दिखाऊं सुनो। ए इज कॉल्ड, इसमें ना शब्दों का खेल है, बच्चे अक्सर शब्द गलत पकड़ते हैं जिस करके मर जाते हैं, फंस जाते हैं। शब्द सही पकड़ना। A is called subset of B if, अब मेरे शब्दों पे ध्यान देना और जो मैं बोलूंगा उसी को दिमाग में रखना, अपने शब्द बीच में मत घुसाना, कोई सलाह मत देना सर ये बोल सकते हैं वो बोल सकते हैं, बिल्कुल नहीं। Okay, A is called subset of B if all elements of A are present in B. बस ये है इसका मतलब, if all elements of A are present in B. मुझे फटाफट बताओ, मेरा A है वन टू थ्री और मेरा B है one two three four. Do you agree elements of A are present in B? Do you agree? Do you agree? फटाफट बोलो, डू यू एग्री? हाँ सर, तो बेटा ये A जो है B का सबसेट है, A जो है B का सबसेट है। अच्छा दूसरे पे आओ, मैंने A, अब सोच के जवाब देना, मैं थोड़ा कॉम्प्लिकेट करूंगा धीरे धीरे। मैंने B लिया ये, अब बताओ elements of A are present in B, yes और no? Elements of A are present in B, yes और नो? अभी यहां पे मैं हल्के हल्के नजारे इन्वॉल्व करने वाला हूं, ध्यान रखना। यस सर, ए के एलिमेंट्स क्या हैं? वन टू थ्री, तीन नंबर बी में बैठे हुए हैं, वो नंबर बी में बैठे हुए हैं। चलो ठीक है, मैं क्या सबसेट है? सबसेट है। अब आ रहा है क्रिटिकल एग्जाम्पल, अब आ रहा है क्रिटिकल एग्जाम्पल। मैं फिर से कह रहा हूं, अपना दिमाग अभी बिल्कुल मत लगाओ, जो मैं सिखा रहा हूं ध्यान से सुनते जाओ। This is subset of this, this is subset of this. एक बच्चे ने बोला सर ये इक्वल भी है, हाँ इक्वल भी है, तो ये इसका सबसेट भी है, इक्वल भी है, टेंशन बिल्कुल नहीं लेनी। अब बढ़िया एग्जांपल आ रहा है, ध्यान से, बिल्कुल बहुत ध्यान से। सेट वन टू थ्री, अब मैं इंटरेस्टिंग बना रहा हूं, ध्यान रखो। बी वन टू थ्री फोर। अब मुझे चैट में बताओ क्या elements of A are present in B? Tell me, elements of A are present in B, yes और नो?
नो, वो दिल खुश कर दिया मेरा, नाम रोशन कर दिया मेरा, नाम करेगा रोशन जग में मेरा राज दुलारा। बहुत बढ़िया बेटा जी। ये जो ए था इसके एलिमेंट्स क्या है? इसके एलिमेंट हैं एक सेट जिसके अंदर वन बैठा है, एक नंबर और एक नंबर, ये तीन एलिमेंट्स हैं इसके। वेयर एज इसके एलिमेंट्स क्या हैं? एक नंबर, एक दूसरा नंबर, एक तीसरा नंबर, एक चौथा नंबर। क्या वो तीनों चीजें इसमें हैं? नहीं सर, टू और थ्री तो है, पहला वाला नहीं है, पहले वाला नहीं है, पहले वाला नहीं है। आ गई ओपी वाली बात। सो सर जी ये जो है ना, हम समझ चुके हैं कि वो और ये अलग होते हैं। ये सेट है, ये एक बैग है जिसके अंदर वन है, और वो एक नंबर है जो वन है, वो एक नंबर है जो वन है, और ये एक बैग इसके अंदर वन है। जो लेट आए हैं मैंने पिटाई कर देनी अगर तुमने अभी मुझसे पूछा। फटाफट दस मिनट पीछे जाओ, फास्ट फॉरवर्ड करके देखो, मैं क्या तुमको नजारे आ जाएंगे। आगे जाओ, जो मैंने डेफिनेशन दी वही है। And this is the way it is represented. A is a subset of B, A is a subset of B, ऐसे लिखा जाता है। बेटा जी ये तीन चीजें हमने ऑब्जर्व करनी है। Do you all agree? Sir ji ये तो ऑब्वियस है, every element is a subset of itself. अभी एग्जाम्पल खत्म नहीं हुए हैं, वहां मैंने सिर्फ इंट्रोडक्शन दिया, अभी एग्जाम्पल आने हैं और नजारेदार एग्जाम्पल आएंगे अभी। Every set is a subset of itself, everybody agrees. भैया ओए तेरी बी लिख दिया, ऐसा करोगे भाई? भैया every element of A is present in A, बिल्कुल सही बात, बिल्कुल सही बात। Every element of A is present in A, तो A is a subset of itself. मैं कहा बात बन गई। दूसरे पे आओ, phi is a subset of all set. बेटा this is by default, actually इसमें कुछ है ही नहीं, तो ये सबका सबसेट है, सबका सबसेट है। ये एक तरह से आप कह सकते हो कि एक तरह से डिफॉल्ट एक अजम्पशन मानी जाती है। Every element of phi is in A. हाँ सर इसके अंदर कुछ था ही नहीं, इसके अंदर कुछ था ही नहीं, ठीक है, तो ये भगवान की देन है बिल्कुल, तो इसको एज सच ही आप एक्सेप्ट करेंगे। सी बड़ा प्यारा है, सी समझो, कितनों को समझ आ रहा है? सी बताओ, सी बताओ, सी को मजा आना चाहिए। Every element of A is present in B and every element of B is present in A.
These two things together tell you that A and B must be same. Be obvious ही बात है, बिल्कुल सही है। Every element of A is present in B and every element of B is present in A. एक ही पॉसिबिलिटी है, दोनों हूबहू सेम होने चाहिए। नजारे आ गए, बहुत बढ़िया, शाबाश। तो भैया ये बेसिक्स नोट तो क्लियर है, अब ये पढ़ो जरा। सबसे पहले मुझे इस पे कमेंट करो, सेकंड, सेकंड पे जोर लगाओ, सबको समझ आता है, सेकंड पे जोर लगाओ, पहला घटिया है। अगर तुम ये सेकंड समझते हो फिर तुमको मैं कैंट चीज कराता हूं। सेकंड पे जोर लगा दो फटाफट, फिर तुमको इससे कैंट चीज कराता हूं। मेरा नाम करेगा रोशन। वो मैं क्या बढ़िया, तो तुम कैंट चीज के लिए तैयार हो? सर ऑब्वियस ही बात है, ये जो सेट है, ये वाला सेट, व्हेन मैं कहता हूं ये वाला सेट मतलब इस ब्रैकेट के अंदर जो भी लिखा है वो एलिमेंट है उसके। तो क्या क्या एलिमेंट है? पहला एलिमेंट एक सेट है, दूसरा एलिमेंट एक लेटर पी है। क्या ये दोनों चीजें ए में प्रेजेंट है? हाँ सर, ये दोनों चीजें ए में प्रेजेंट हैं। आहा, अब आ रहा है तुम्हें नजारे वाला एक एग्जाम्पल, बढ़िया वाला एग्जाम्पल। सुनो, ये सोच के जवाब देना। ओ तेरी तू क्यों खुल गया भाई, गुस्सा नहीं खाना। One two one two one, ये मैंने एक सेट लिया ए, बड़ा ही प्यारा सेट है, बहुत ही नजारेदार सेट है। अब तुम मुझे बताओ कि क्या बी इसका सबसेट है या नहीं, बस ये बताओ, बताओ क्या बी ए का सबसेट है? सोच के बताना, जल्दी मत करना, जल्दी मत करना। क्या बी ए का सबसेट है? वो दिल खुश कर दिया, मैक्सिमम बच्चों ने सही जवाब दिया, बस एक दो ने गलती से यस बोला, उन्होंने भी ठीक कर लिया। आ जाओ बेटा, जब मैं कह रहा हूं सेट बी ए का सबसेट है या नहीं, तो आप बी के एलिमेंट देखोगे। बी के एलिमेंट यानी कि इस ब्रैकेट के अंदर जो भी बैठा है वो बी का एलिमेंट है। तो भैया क्या बैठा है इसमें? एक ही एलिमेंट है ये। क्या ये चीज ए में प्रेजेंट है? क्या ये चीज ए में प्रेजेंट है? नहीं है सर, नहीं है। ए में सेट वन नहीं है। ए में या तो नंबर है वन या फिर सेट ऑफ सेट वन है, तो ये चीज ए में नहीं है। मैं क्या आगे नहीं जा रहे, डोंट वरी गेमिंग, अब तुम्हें चमक गया। तो B is not a subset, not a subset of A. अब तुम्हें कभी भी कंफ्यूजन नहीं होगा कि सेट सबसेट कैसे देखे जाते हैं, समझ गए? अब तुम्हें कभी कंफ्यूजन नहीं होगा। एक छोटा सा खेल खेल रहा हूं, अब आंसर बताओ।
अब बताओ क्या अब बी का ए का सबसेट है? क्या अब बी ए का सबसेट है? अब मैंने यहां पे एक और ब्रैकेट लगा दी। हाँ जी सर जी, अब पूरा पूरा है सेट, क्योंकि अब ये एलिमेंट क्या बन गया, ये, और ये तो ए में बैठा हुआ है, ये तो ए में बैठा हुआ है। मैं क्या छा गए पुत्र, हुन कोई टेंशन नहीं है, अब तुमको सबसेट कभी तंग नहीं करेगा। बहुत बढ़िया, मैं क्या चलो आगे चला जाए, अब और प्रैक्टिस की जाए, आगे खेले। Write the subsets of 1 2। यार क्या मैं इसके सारे सबसेट लिख सकता हूं? चलो कोशिश करते हैं, इसके सारे सबसेट लिखने हैं। सबसे छोटा सबसेट तो फाइव है, फाइव सबका सबसेट होता है बेटा, फाइव तो सबका सबसेट होता है। दूसरा सबसेट, एक सेट जिसके अंदर 1 बैठा हुआ है, डू यू एग्री? एक ऐसा सेट जिसके अंदर 1 बैठा हुआ है, ये इसका सबसेट है। अगला एक ऐसा सेट जिसके अंदर 2 बैठा हुआ है, ये भी इसका सबसेट है। एक ऐसा सेट जिसके अंदर 1 और 2 दोनों बैठे हुए हैं, वो भी इसका सबसेट है। इसके आगे ना जा पाएंगे, इसके आगे नहीं जा पाएंगे। तो सबसेट्स अगर सारे लिखने पड़ जाएं, सबसे अच्छा तरीका होता है सबसे छोटे से शुरू हो जाओ और सेट तक पहुंच जाओ। ये रहे सारे इसके सबसेट, तो इसके 4 सबसेट हैं। आगे आ जाओ, आगे आ जाओ। पावर सेट, अब तुम समझ ही चुके होगे कि पावर सेट ना ये कुछ पिछली चीज से जुड़ा हुआ है। एग्जैक्टली पावर सेट कुछ और नहीं, कलेक्शन ऑफ सबसेट्स होता है। तो अगर मैं इसके पावर सेट की बात करूं तो इन चार चार एलिमेंट्स वाला जो सेट है वो इसका सबसेट है, ओ सॉरी पावर सेट है। पावर सेट सबको क्लियर हो गया? तो what is power set? Collection of subsets, collection of subsets, that's all. सोच के बताओ, अगर मैं बोलूं पावर सेट के जो एलिमेंट्स हैं वो सेट के सबसेट्स हैं, मानते हो ना, एग्री करते हो ना, ठीक है। पावर सेट के जो एलिमेंट्स हैं वो कुछ और नहीं, इसके सबसेट्स हैं। बिल्कुल बेसिक सा मीनिंग है, बिल्कुल। तो ये एक बेसिक सी डेफिनेशन है, टेंशन बिल्कुल नहीं लेनी। आगे चलना है हमने। तो पावर सेट आ गया, the collection of all subsets of A and it is denoted as P of A, it is denoted as P of A. कहता पावर सेट लिख दो, मेरे ख्याल से इसका पावर सेट तो तुमने लिख ही लिया है। एक कलेक्शन बनेगी किस चीज की, जितने भी इसके सबसेट्स हैं, जितने भी इसके सबसेट्स हैं। ये जो कलेक्शन बन गई, इस कलेक्शन को कहा जाता है ए का पावर सेट। इसको डिनोट कैसे करते हैं, पी ऑफ ए।
ऐसे डिनोट किया जाता है, राइट। बहुत बढ़िया। मैं ना अक्सर कई बार बच्चों से, मतलब बच्चों की मासूमियत पे मेरे को कई बार प्यार भी आता है, कई बार गुस्सा भी आता है। आ, मैं कुछ पढ़ा रहा होता हूँ और एकदम से ना अपनी डिमांड रखनी शुरू कर देते हैं, सर ये तो बताओ, सर वो भी बता दो, सर ये बता दो। कई बार मेरे को लगता है मैं, मैं टीवी में घुस जाऊं और बोलूं बेटा तू आके बता ले, बेटा तू, तेरे को बहुत जल्दी है, तू आके बता ले। मेरे को कहाँ पे आता है पढ़ाना, मेरे को आता नहीं पढ़ाना, मेरे को तो पता ही नहीं कौन सी चीज़ कहाँ पढ़ाते हैं, मैं तो टाइम पास करता हूँ बेटा, खेलता हूँ तुम लोगों के साथ, तुमको ज़्यादा अच्छा आता है बेटा। घुसू टीवी के बीच में, ऐसे बीच में घुस जाऊं, तुम बाहर आके पढ़ा लो। वो शांति रखते हैं, पेशेंस रखते हैं। इतने बड़े हो गए हो, पैंटे पहननी शुरू हो गए हो, बातें चड्डी वाले करते हो अभी तक आप, ओए बड़े हो जाओ। ओके, अब आती है बात बी की, इसके सारे सबसेट। क्या इसके सारे सबसेट लिख सकते हैं? हाँ सर लिख सकते हैं आराम से। शुरू हो जाएंगे सबसे छोटे से, सबसे छोटे से शुरू होंगे एम्प्टी से, और फिर लिखेंगे एक एक एलिमेंट वाला ऐसे, फिर लिखेंगे दो दो एलिमेंट वाले, one two, one three, two three, और फिर लिखेंगे तीन तीन एलिमेंट वाले, तीन वाला तो वो खुद ही बनेगा। तो ये सारे सबसेट की जो कलेक्शन है ये बन गया उसका पावर सेट। तो पावर सेट का मीनिंग क्लियर, पावर सेट का मीनिंग क्लियर हो गया, कलेक्शन ऑफ ऑल सबसेट्स। बहुत बढ़िया बात है जी। एक छोटा सा रिजल्ट होता है जो कि अभी आपको याद करना है और आप इसको प्रूव करेंगे परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन में, जो कि फिफ्थ सिक्स चैप्टर है इलेवेंथ का, फिफ्थ सिक्स चैप्टर है इलेवेंथ का, उसमें आप इस रिजल्ट को प्रूव करेंगे, ठीक है। To be proved in permutation and combination. Sir अगर तभी प्रूव करना है तो फिर अभी इसको रख क्यों रहे हैं? क्योंकि भैया जब तुम ऑब्जेक्टिव करोगे, अच्छे सवाल करोगे, तुमको इसका सवाल आ जाएगा, तो इसलिए अभी इसको याद जरूर करना है आपको, पर इसका प्रूफ लेटर ऑन आएगा परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन में। ओके, तो ये कहता है कि अगर एक सेट में कुछ एलिमेंट्स हैं और आपसे पूछा जाए कि इसके कितने सबसेट बनेंगे, कितने सबसेट बनेंगे, नंबर ऑफ सबसेट कितने बनेंगे, तो आंसर होता है टू रेस टू पावर जितने एलिमेंट्स हैं, एट। अगर एक सेट है जिसमें एलिमेंट्स हैं ए बी सी डी, तो मुझे चैट में बताओ इसके कितने नंबर ऑफ सबसेट्स बनेंगे। फटाफट चैट में बताओ कितने नंबर ऑफ सबसेट्स बनेंगे। डायरेक्ट रिजल्ट लगा के और कुछ सोचना नहीं है। टू पावर फोर, सिक्सटीन सबसेट बनेंगे। तो ये एक डायरेक्ट रिजल्ट है, सिर्फ याद रखना है, ज्यादा घुसना नहीं इसमें भी। आप इसको भी प्रूव नहीं कर पाओगे इजीली, पर जब आप ये चैप्टर पढ़ोगे तो इसका प्रूफ ओरली हो जाएगा, ठीक है। <laughs> शाबाश। ये एक छोटा सा सवाल कर लो, यहाँ पे एक सॉल्विंग का स्किल सिखाना है, उसके लिए सवाल रखा गया है।
Two finite sets have P and Q number of elements. अच्छा ठीक है, तो नंबर ऑफ एलिमेंट्स, ये ध्यान दो, बहुत ध्यान दो, number of elements in the power set of first set, number of elements in the power set, समझते हो ना कि नंबर ऑफ सबसेट की बात चल रही है, tell me in the chat. Number of elements in the power set, वो यानी कि पूछ रहा है कितने सबसेट हैं, यानी कि पूछ रहा है कितने सबसेट्स हैं, यस और नो, क्योंकि पावर सेट के एलिमेंट जो होते हैं सबसेट ही होते हैं। तो number of elements in the power set of first is 12 more than number of elements in the power set of second. इसके पावर सेट यानी कि इसके कितने सबसेट बनेंगे, इतने सबसेट बनेंगे, इसका डिफरेंस 12 दिया हुआ है। तो कहता है number of subsets of first set is 12 more than number of subset of second. यहां से P और Q बताना है। अब एक बार तो फीलिंग आती है इक्वेशन एक है, वेरिएबल दो है, और अगर ये नंबर बड़ा होता तो तकलीफ और हो जाती। तो सुनो इसका तरीका क्या होता है, इसको फैक्टराइज कर लो, क्योंकि फैक्टराइज करके तुम कंपेयर कर पाओगे। देखो इसके फैक्टर तुमको पता है फोर इंटू थ्री लिख सकते हो, इसको फैक्टराइज करो क्या बन जाएगा, टू रेस टू पावर, भैया क्यू छोटा है राइट, तो टू पर क्यू कॉमन, क्यू छोटा है तभी तो ये नंबर छोटा है, तभी तो डिफरेंस पॉजिटिव आया, टू पर क्यू कॉमन निकाल लो, तो ये पावर क्या बचेगी पी माइनस क्यू, और ये क्या बचेगा वन। अब देख पा रहे हो तुम कंपेयर कर सकते हो, tell me in the chat yes और no, you can compare. Even number even से कंपेयर हो जाएगा, ऑड नंबर ऑड से कंपेयर हो जाएगा, and you will get the value of P and Q. इस सवाल का पर्पस समझ गए, पर्पस क्या था कि कई बार इक्वेशन एक होती है, अननोन दो होते हैं, तो ना अगर इधर प्रोडक्ट बन सकता है, इधर प्रोडक्ट बन सकता है, बनाओ और कंपेयर करो। भैया अब ये इवन है तो पक्का फोर के बराबर होना चाहिए, ये ऑड है तो पक्का थ्री के बराबर होना चाहिए, काम खत्म। सो टू पावर क्यू फोर के बराबर है तो क्यू की वैल्यू आ गई टू, और two raise to power P minus Q minus one three के बराबर है, तो two power P minus Q four के बराबर है, तो पी माइनस क्यू फोर होना चाहिए। क्यू आपको पता ही है तो पी आ गया सिक्स, तो पी आ गया सिक्स। तो ये एक बेसिक सा कैलकुलेशन थोड़ा कई बारी यूज हो जाता है कि अगर इधर प्रोडक्ट बना दो तो बात बन जाती है। अब ध्यान से सुनना, मैं एक चीज कंक्लूड करने लगा हूं। कई बार बच्चों को कंफ्यूजन ये होता है कि सर ये कॉमन कैसे निकालते हैं, यहां पे था ये ले लेते हैं टू पावर फाइव और यहां पे था टू पावर थ्री। सर जी कॉमन कैसे निकालेंगे? Tell me in the chat, इसमें कॉमन क्या आएगा? फटाफट बोलो, इसमें कॉमन क्या आएगा? ये बच्चों को अक्सर की भी डाउट आता है, कॉमन क्या आएगा, इसमें छोटा वैल्यू क्या है, कॉमन क्या आएगा ये बताओ। इन दोनों में अगर मुझे कॉमन निकालना है, कॉमन क्या आएगा? टू पावर थ्री कॉमन आएगा, क्योंकि ये टू पावर फाइव है और ये टू पावर थ्री है, राइट। तो छोटा पावर क्या है? Two power three. जब टू पावर थ्री कॉमन निकाला, यहां तो वन बन गया, यहां क्या बना बताओ, यहां क्या बना बताओ, फटाफट बोलो, यहां पे क्या बनेगा? इधर इधर बताओ, इधर क्या बनेगा? टू पावर थ्री कॉमन निकाला है, टू पावर टू बनेगा, टू पावर टू बनेगा। अब आ गया समझ। तो जब कॉमन निकालते हैं तो छोटी वाली पावर कॉमन आती है, और जब आता है तो ये तो वन बन जाता है, और ये क्या बनेगा? Five minus three, five minus three exactly. इसीलिए यहां पे जब टू पर क्यू कॉमन निकाला तो ये बन गया पी माइनस क्यू, आगे न जा रहे, तो इसलिए ये बन गया पी माइनस क्यू, राइट। आई शाबाश। तो आगे तो आंसर आता है आराम से। अब बेटा इससे पहले कि मैं आगे जाऊं, आ, हाँ इससे पहले कि मैं आगे जाऊं, यहां पे एक छोटी सी चीज सुनो, एक छोटी सी चीज सुनो। नोटेशंस हैं कई बारी बुक्स में दी होती हैं, आपको कंफ्यूजन ना हो जाए। फोर और क्यू टू, मैंने कुछ गड़बड़ की थी पीछे, पीछे गड़बड़ की मैंने कुछ कैलकुलेशन में गड़बड़ की क्या? टू पर क्यू तो आ गया फोर के बराबर, तो क्यू आ जाएगा टू, बिल्कुल ठीक है। टू पर क्यू फोर है तो क्यू होना चाहिए टू, और ये चीज थ्री के बराबर है, तो अगर ये चीज थ्री के बराबर है तो ये उधर जाके बना फोर, तो बेटा p माइनस क्यू टू होना चाहिए, क्योंकि फोर क्या है, टू का स्क्वायर, टू का स्क्वायर होगा तो ही फोर बनेगा। अच्छा यहां पे मैंने फोर लिख दिया, ये टू आएगा, यस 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 टू आएगा, तो ये आंसर आएगा p आएगा four. Thank you thank you thank you, p आएगा four, now got it, God bless you. अब आ जाओ जो बताने लगा था, सुनो मेरी बात बेटा। जब ऐसे लिखा जाता है इसे क्या पढ़ा जाता है, A is subset of B. इसी चीज को अगर आप उल्टा पढ़ना चाहते हैं, उल्टा, तो पढ़ा जाता है B is superset of A. तो कई बारी सुपरसेट आ जाए तो डरना नहीं है, सुपरसेट आ जाए तो डरना नहीं है, उल्टा बोला गया है और कुछ नहीं। दूसरी बात जो नोटेशन कई बारी तंग कर सकती है, नोटेशन कई बार आप देखोगे ऐसे लिखा होगा ए सबसेट ऑफ बी और नीचे ना ऐसे करके ऐसे किया होगा। ये मैं आपको कुछ नोटेशंस बता रहा हूं जो आपको बुक्स में कभी दिख सकती हैं, क्योंकि डिफरेंट बुक्स अलग-अलग नोटेशन यूज करती है तो आपको कंफ्यूजन ना हो जाए। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है A is subset of B and A is not equal to B. मैंने अभी बताया था, जब मैं कहता हूं ए सबसेट ऑफ बी है तो ए और बी इक्वल भी हो सकते हैं, यस और no, tell me in the chat. जब मैं कहता हूं A is a subset of B तो ए और बी इक्वल भी हो सकते हैं, पर अगर मैं ये लगा दूं तो मैंने ये मेंशन कर दिया कि भैया इक्वल नहीं हो सकते, इक्वल नहीं हो सकते, ठीक है। तो ऐसा नोटेशन देखे डरना नहीं। और अब तुमने वाह वाह लूट ही लिए तो बता दूं, इस पूरी चीज को शॉर्ट में कहा जाता है A is proper subset, proper subset of B. तो शॉर्ट में ऐसे लिखा जाता है। तो अगर कभी प्रॉपर सबसेट लिखा हो ना, डरना नहीं है। प्रॉपर का मतलब है कि वो बराबर नहीं हो सकता, बराबर नहीं हो सकता, ठीक। तो ये कुछ नोटेशन है दिमाग में रखनी है, कई बार बुक्स में मिलेंगी, डरना बिल्कुल नहीं है। मैं क्या आगे चलो, ऑपरेशंस तीसरी चीज आ गई। पहले डेफिनेशन समझी, लिखने का तरीका समझा, फिर हमने सीखा ये सारा सबसेट वाला खेल, और अब आ गया ऑपरेशंस। गॉड ब्लेस यू बेटा, गॉड ब्लेस यू, खुश रहो। अब आ गया ऑपरेशंस ऑन सेट। इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहां से अब आगे JEE वाले क्वेश्चंस ज्यादा बनने शुरू होंगे। इससे पहले कि मैं शुरू करूं, एक बार मुझे कंफर्म कर दो, सब बच्चों को ये मतलब थोड़ा बहुत आइडिया है ना? अगर नहीं है तो देख के हो रहा है ना कि वेन डायग्राम का कुछ कैसे बनाया जाता है। एक डब्बा बनाया जाता है, उसके अंदर गोले बना देते हैं ऐसे। वेन डायग्राम में सेट को ऐसे बनाया जाता है, ये सबको पता है, ये सबको पता है। नहीं पता तो देख के पता लग रहा है, हाँ सर सेट को यहां बनाया गया है। मान लो आपका सेट है वन टू थ्री, तो यहां पे लिखा होगा वन टू थ्री, ठीक है, और कुछ नहीं। तो वेन डायग्राम का मतलब होता है सेट्स को ना गोले बना के लिख देते हैं, सेट्स को गोले बना के लिख देते हैं। एक और सेट बनाओ, सुनो मेरी बात, एक और सेट बनाओ बी, इसमें है थ्री फोर फाइव, तो कैसे बनाओगे, कैसे बनाओगे? जिसने नहीं सुना अब देखो सर थ्री दोनों में है ना, तो ये ऐसा बना देते हैं, फोर और फाइव यहां लिख देते हैं, आ गया समझ? तो वेन डायग्राम कुछ नहीं होता, एक डब्बे के अंदर ना गोले बना देते हैं और गोले के अंदर उनके एलिमेंट्स लिख देते हैं, और इसको कहते हैं वेन डायग्राम, इसको कहते हैं वेन डायग्राम। खत्म बात। अब खत्म करने से पहले एक बार मुझे गारंटी दे दो कि हाँ सर कुछ कुछ, बस चैट में लिख दो हाँ सर कुछ कुछ समझ आ गया, कुछ कुछ बहुत है, मैं कह ही नहीं रहा पूरा पूरा अभी मैं बताऊंगा, कुछ कुछ समझ आ गया, tell me in the chat yes और नो। एक बार बोल दो हाँ कुछ कुछ समझ आ गया कि वेन डायग्राम का मतलब है कि सेट्स को ऐसे गोलों में डाल के लिख देते हैं बस, और कुछ नहीं, खटिया।
बहुत बढ़िया। अब देखो फिर, to understand operations on the set, अब हम Sets को आपस में कुछ टिंगल मिंगल करने वाले हैं। Whenever we learn anything new, देखो मैथ्स है ना प्योर फंडा है, तुम आराम से रिलेट करोगे। जब भी एक नई चीज सीखते हो तो तुम उनका अलजेब्रा सीखते हो। अलजेब्रा यानी कि ऐसी दो चीजें आपस में मिलेंगी कैसे। नंबर सीखे थे, नंबर सीखते ही आपने क्या सीखा? एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन। दो नंबर्स मल्टीप्लाई कैसे होंगे, ऐड कैसे होंगे, इसे कहा गया अलजेब्रा ऑफ नंबर्स। अब हम पढ़ने वाले हैं अलजेब्रा ऑफ Sets, कि अगर दो सेट हैं तो उनको आपस में किस तरह से टिंगल मिंगल कर सकते हैं, जोड़ सकते हैं आपस में। ठीक, बस to understand operations on the set first we need to understand universal set. ये यूनिवर्सल सेट क्या होता है? यूनिवर्सल सेट देखो यार, जब भी Sets में हम बात करेंगे तो एक ना रेफरेंस रखा जाएगा। रेफरेंस यानी कि आप किसके अंदर बैठे हो, आप किसके अंदर बैठे हो। फॉर एग्जाम्पल, आपने रो अपनी सेट बिल्डर फॉर्म याद करो, A equal to x such that x, आ, कुछ भी या, याद करो क्या था, हमने टू पावर एन वाला एग्जाम्पल किया था, where n is something, yes, ऐसा एग्जाम्पल किया था बिगिनिंग में हमने, राइट right. ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल किए थे। तो ये आप सेट ए की बात कर रहे हो, ए की, पर ए से बड़ी चीजें भी बैठी होंगी, ए से बड़ी चीजें भी तो होंगी, ये तो कुछ एलिमेंट है, बी भी होगा, सी भी होगा, बहुत सारे Sets होंगे। तो जब भी हम एक सेट की बात करते हैं तो हम ना एक रेफरेंस लेके चलते हैं कि आप किस चीज के अंदर हो, किस स्कोप में बात कर रहे हो आप, उस स्कोप को कहा जाता है यूनिवर्सल। सर स्कोप का मतलब ये देखो, स्कोप का मतलब आपका सेट है वन टू थ्री, ये आपने बना दिया वन टू थ्री। मैंने कहा कि यार तुम ना इस सेट के बाहर नहीं जा सकते, इस सेट के अंदर ही बात करनी है, तो आपका यूनिवर्सल सेट हो गया one two three four five. Four यहां बैठा होगा, फाइव यहां बैठा होगा। तो यूनिवर्सल सेट क्या होता है कि आप किस चीज के अंदर रहेंगे, किस चीज के अंदर रहेंगे, उसके बाहर नहीं जा रहा आपने। ये चीज सवाल में गिवन होगी कि आपको इसके बाहर नहीं जाना, आपको इसके बाहर नहीं जाना। मेरा पॉइंट बताओ सबको क्लियर हो गया? यूनिवर्सल सेट सवाल में गिवन होगा कि आप किसके अंदर रहेंगे, आप उसके बाहर नहीं जा सकते, आपका रेफरेंस पॉइंट क्या है। एवरीबॉडी क्लियर हो गया? शाबाश।
लो देखो, if we talk about any particular context then the set which is super set, यानी कि बड़ा, of all possible sets is called universal. अब ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, generally it is given in the question, ये आपको सवाल में गिवन होगा। जैसे कि यहां पे एक वेन डायग्राम बनाया गया है, ए है 1 2 3 और बी है 3 4 5। यूनिवर्सल आपको दिया गया है 1 2 3 4 5 6, तो आपने ए बी बनाया, ये रहा यूनिवर्सल। यूनिवर्सल को हमेशा डब्बे से बनाना है, हमेशा डब्बे से बनाना है। ये नोटेशंस हैं, बस ऐसे ही याद रखनी है, ओके, these are notations. तो यूनिवर्सल हमेशा डब्बे से बनाना है बस। तो 1 2 3 4 5 ए बी में रख दिए, ये बेचारा 6 जो था उसको बाहर कहीं फेंक दिया और कुछ भी नहीं। तो यूनिवर्सल सेट जो है कुछ नहीं है, बस रेफरेंस पॉइंट होता है। शाबाश। अब आते बेटा मेन, जरा मुझे बताओ कितनों को ये हल्के हल्के आते हैं। Tell me in the chat me अगर ये हल्के हल्के आते हैं। टेल मी नो सर जी अगर ये बिल्कुल नहीं आते हैं। Tell me in the chat. फिर मैं तुमको बताना शुरू करता हूं, थोड़े नजारे लेके आते हैं, फटाफट बता दो। ओके ठीक है ठीक है ठीक है, चकते फटे। काफी बच्चों को थोड़ा थोड़ा आता है, अच्छा काफी को नहीं भी आता है, ठीक है, okay now stop, now stop. अब तुमको इसमें नजारे आने वाले हैं, आ जाओ। मैं इसका बेसिक मीनिंग यहीं पे बता रहा हूं और वहां पे अगेन कुछ शब्द हैं जो आपने दिमाग में रखने हैं, वो शब्द दिमाग में रहेंगे, कभी कंफ्यूजन नहीं होगा, वरना ट्वेल्थ के एंड तक कंफ्यूजन होगा, दिमाग में रखना। मैं एक एग्जाम्पल लूंगा और वहां से सब कुछ समझाऊंगा। ओके, 1 4 5, ठीक है जी। मैंने एक सेट बनाया है 1 से लेके 4 तक और एक सेट बनाया है 3 से लेके 5 तक, ये दूसरा, बस ऐसे बना रहा हूं, कुछ नहीं कर रहा, ठीक है। Okay, so as per my example, ये ध्यान से सुनना, मैंने ए यहां लिख रहा हूं, ए लिया है 1 से लेके 4 तक, closed interval, you all are familiar with interval, और बी लिया है क्लोज्ड इंटरवल 3 से 5। जिसको यूनियन इंटरसेक्शन आता भी है ना बेटा, वो भी ध्यान से सुनना, क्योंकि यहां पे तुमको कुछ हैवी कॉन्सेप्ट मिलने वाले हैं। अब सुनो मेरी बात, मैं यहीं पे पहले बेस बना रहा हूं, यूनियन ऑफ टू sets, इसको लिखा जाता है ए यूनियन बी। अब जरा ध्यान देना है, सब बच्चे रुक जाओ ध्यान से। इसका मतलब होता है ए और बी, बट ये जो और है ना, ये बड़े बड़े को समझ नहीं आता, बड़े बड़ों को समझ नहीं आता। अब तुमको समझ आएगा, सुनना ध्यान से। जब मैं कहता हूं x belongs to A union B, इसका मतलब होता है x belongs to A और B।
बेटा जी ये सारे जो एग्जाम्पल है ना सब साइड पे रखो, जो मैं बता रहा हूं ध्यान से सुनना, जो बता रहा हूं ध्यान से सुनना। तुमने मुझे जवाब देने हैं, जवाब। बेटा अगर मैं x को यहां ले लूं, x को यहां लूं, tell me in the chat, अगर मैं x को यहां लूं तो क्या x a और b में है? Tell me in the chat. X को यहां ले लूं तो क्या x मेरा a और b में है? Tell me in the chat. Chat में बताओ। ये रहा मेरा a, ये रहा मेरा b। नो सर, बिल्कुल नहीं है सर, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल। वेरी गुड। अब आ जाओ आगे, अभी खत्म नहीं हुआ है ना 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 ना, ध्यान से देखो। अब बताओ, मैंने x लिया यहां पे, क्या अब मेरा x a यूनियन b में है? क्या अब मेरा x a यूनियन b में है? मैंने यहां पे लिया x। हाँ सर जी अब तो है, क्योंकि आपने कहा था कि a यूनियन b भी होगा जब x a और b में हो, x a में हो या b में हो। अच्छा अब जवाब दो जरा। अब मैंने x को लिया यहां पे, यहां पे, तो क्या x मेरा a यूनियन b में है? मैंने x को यहां पे लिया है, क्या x मेरा a यूनियन b में है? बेटा ये मीनिंग लिखा है, मीनिंग पढ़ो, मीनिंग पढ़ो, शाबाश। X belongs to A union B का मतलब होता है x belongs to A और B। इसको पढ़ के जवाब दो। तो जब मैं कहूं x यहां पे है तो ये मानते हो कि हो रहा है? हाँ, अब सब मानते हैं, सब मानते हैं। बस एक जिद्दी बच्चा है जिसका नाम मैं नहीं पढ़ पा रहा, थोड़ा तेज चल रहा है, वो नहीं मान रहा, बाकी सब मान गए। तो अब मेरी बात सुनो, अब आ रहा है इंटरेस्टिंग पार्ट। प्रकाश जी बात सुनिए, अब आ रहा है इंटरेस्टिंग पार्ट। जब मैंने कहा कि x यहां पे है तो आपने देखा कि x ना a के अंदर तो है, x a के अंदर है, तो भैया यही तो बोलता है a union B। A union B बोलता है कि x या तो a में है या b में है। तो अगर x यहां पे है इसका मतलब ये सही बैठ रहा है, ये सही बैठ रहा है, तो यूनियन में है। फिर मैंने x को लिया यहां पे, यानी कि x को b में लिया, तो आपने देखा हाँ यार सर ने बोला था कि x यूनियन में होगा अगर या तो a में हो या b में हो, ये b में है। हाँ सर सही बोला था, हाँ सर सही बोला था। अब जवाब देना, अब आ रहा असली वाला। अगर मैंने x को यहां पे लिया, यहां पे, यानी कि वो a में भी आ रहा है और b में भी आ रहा है। अब बोलो कि ये सही है या गलत है। अब बोलो, अब बोलो कि वो सही है या गलत है।
अगर मैंने x को ऐसा लिया कि वो a में भी आ रहा है और b में भी आ रहा है, तो क्या ये स्टेटमेंट सही है या गलत है? ये स्टेटमेंट सही है या गलत, बस इतना बताओ, बस इंटरसेक्शन यूनियन मत बोलो, क्या ये सही है गलत है ये बताओ, ये सही है या गलत है? मैक्सिमम बच्चे बोल रहे हैं सही है, पर कई बच्चे गलत भी बोल रहे हैं। अब सुनो जो गलत बोल रहे हैं बेटा, मैथमेटिक्स में, मैथमेटिक्स में जब भी और लिखा होगा, जब भी और लिखा होगा तो और का मतलब होता है आइदर और बोथ। मैथमेटिक्स में और का मतलब होता है आइदर और बोथ। तो अब बताओ, डू यू एग्री कि ये एक्स अगर यहां पे है तो ये स्टेटमेंट सही है या नो? हाँ सर, अगर एक्स यहां पे है तो ये स्टेटमेंट सही है, अगर मैं समझता हूं कि और का मतलब ये होता है, अगर मैं समझता हूं कि और का मतलब ये होता है। अब आए ना पॉइंट पे, तो याद रखना मैथमेटिक्स में और का मतलब होगा आइदर या दोनों, यानी कि इसमें आ जाए या इसमें आ जाए या दोनों में आ जाए या दोनों में आ जाए, ये मतलब होता है मैथमेटिक्स में और का। ये पॉइंट समझ आ गया? चैट में फटाफट बोलो। ये मैथमेटिक्स की बात कर रहा हूं, यहां पे ये लिखा है इंग्लिश और ये इसका मैथमेटिकल मीनिंग लिखा हुआ है। तो मैथ्स में जब और आएगा ना, उसको इंग्लिश वाला और नहीं पढ़ना, वो मैथमेटिक्स वाला और है, और मैथमेटिक्स वाले और का मतलब होता है आइदर और बोथ, इसमें आ जाए या उसमें आ जाए या दोनों में आ जाए, या दोनों में आ जाए, एग्जैक्टली। तो बेटा यूनियन का मतलब ये सारा ही यूनियन है, ये सारा ही यूनियन है। ए में आ जाए, बी में आ जाए, दोनों में आ जाए, सब चलेगा, सब चलेगा। अब आ जाओ बेटा दूसरे पॉइंट पे। भाई मेरा पेन कहां गया? वहां चला गया, तो कोई शर्म नहीं आती पेन मेरे। सेकंड पे आ जाओ, इंटरसेक्शन। फिर से सुनो मेरी बात, इसे लिखा जाता है अ, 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 ऐसे, ओके। इंटरसेक्शन को लिखा जाता है ऐसे, ए इंटरसेक्शन बी, उल्टा यू डालते हैं, ये लिखने का तरीका। पढ़ा कैसे जाता है? पढ़ा पढ़ा जाता है ए एंड बी। अब तुमने मुझे जवाब देने, फिर से रेडी हो जाओ। X belongs to A intersection B, that is X belongs to A and B। सोच के बताओ, अगर मैं x को यहां लेता हूं, अगर मैं x को यहां लेता हूं तो क्या ये फिट बैठ रहा है या नहीं बैठ रहा? अगर x यहां पे है तो क्या ये सही है या गलत है?
बस सही गलत बताओ। अगर x यहां पे लेता हूं तो ये सही है या गलत है? गलत है, गलत है, परफेक्ट। अब सोच के बताना, मैंने x को यहां लिया, a में लिया है, a में। अगर x को यहां लेता हूं तो क्या यह सही है या गलत है? सिर्फ सही या गलत बताओ, यस नो मत बोलो, सही या गलत बोलो। मैक्सिमम ने गलत बोला, दो तीन बच्चे सही बोल रहे हैं बस, बाकी सबने गलत बोला है। अच्छा, अब आ गया मेन, मैंने यहां पे लिया, अब बताओ ये सही है या गलत है? अब बताओ ये सही है या गलत है? फिर से मिक्सचर आया, फिर से मिक्सचर आया, बट मैक्सिमम ने सही बोला। अब मेरी बात सुनो, अब बेटा मैथमेटिक्स में आ रहे हैं, सुनो मेरी बात, मैथमेटिक्स में आ रहे हैं। मैथमेटिक्स में ए एंड बी का मतलब होता है साइमल्टेनियसली, साइमल्टेनियसली, साइमल्टेनियसली। तो अब पढ़ो ए एंड बी साइमल्टेनियसली। तो अगर मैं एक्स को यहां लेता हूं तो क्या एक्स मेरा ए और बी में साइमल्टेनियसली है या नहीं, बताओ। अगर मैं एक्स को यहां लेता हूं तो एक्स मेरा ए एंड बी में साइमल्टेनियसली एक साथ है या नहीं, बताओ चैट में। है, है सर है। तो मैथमेटिक्स का पॉइंट समझ आया? मैथमेटिक्स में एंड का मतलब ये नहीं है उसमें चला जाए इसमें चला जाए, नो। मैथमेटिक्स में एंड होता है साइमल्टेनियसली, मैथमेटिक्स में एंड होता है साइमल्टेनियसली। आधा घंटा पहले भी बताया था, अब समझ आ रहा है आपको। तो जब एक्स यहां पे है तो वो ए और बी दोनों में नहीं है, जब यहां पे है ए में तो है पर बी में नहीं है, पर जब यहां पे है तो वो ए में भी है बी में भी है। तो अब ये बात सही बैठ रही है, हेंस सही बैठ रही है। आ गया समझ मेरे भाई? बता दो चैट में आगे नहीं जा रहे। अभी इसकी डिटेलिंग करेंगे, मैं मीनिंग बता रहा हूं। ओके, तो मैथ में जब भी और लिखा जाएगा तो आपने इसको क्या समझना है, आइदर और बोथ। जब भी एंड लिखा जाएगा, एंड का मतलब साइमल्टेनियसली, साइमल्टेनियसली। तो देखो जरा सवाल, अब अब आओ यहां पे बेटा, ए यूनियन बी का मतलब होता है x such that x belongs to A और x belongs to B। अब आओ यहां पे, यहां पे ध्यान दो, ए और बी, और का मतलब मैंने अभी बताया, या तो ए में आ जाए राइट, या बी में आ जाए, या दोनों में आ जाए, दोनों मतलब कॉमन पार्ट में आ जाए, ये पूरा यूनियन है। आता है समझ? पॉइंट चमक गया? ए और बी का मतलब समझ गए? या तो ए में आ जाए बी में नहीं आया, या बी में आ जाए ए में नहीं आया, या दोनों में आ जाए। Exactly exactly. तो और का मतलब होता है आइदर और बोथ, किसी एक में आ जाए या दोनों में आ जाए। और यानी कि बेसिकली सब कुछ उठा लो, चैट में लिख दो सर जी सब कुछ उठा लो, सब कुछ उठा लो। तो वन टू थ्री और टू थ्री फोर का यूनियन क्या है? वो सब कुछ उठा लो, सब कुछ, वन टू थ्री फोर सब कुछ उठा लो, that is union, that is union. Intersection बेटा जी, एंड का मतलब क्या होता है? साइमल्टेनियसली। तो डू यू एग्री, ये है वो पार्ट जो ए और बी में साइमल्टेनियसली है, दोनों में है। Tell me in the chat, आया समझ? ये जो ग्रीन पार्ट है ये ए में तो है पर बी में नहीं है। ये जो ब्लू पार्ट है ये बी में तो है पर ए में नहीं है। सिर्फ ये रेड पार्ट है जो दोनों में साइमल्टेनियसली है। Tell me in the chat या सुनो, दोनों में साइमल्टेनियसली है, दोनों में है इंटरसेक्शन। तो यस, इंटरसेक्शन का आम भाषा में मतलब कॉमन पार्ट भी होता है, कॉमन, कॉमन पार्ट। आगे नजारे, but yes please make yourself comfortable with the term simultaneously. तो यूनियन हो गया, इंटरसेक्शन। तो मेरे ख्याल से बहुत इजी है यहां से इंटरसेक्शन निकालना, यानी कि ऐसी कौन सी चीजें हैं जो दोनों में प्रेजेंट हैं। सर जी टू थ्री दोनों में प्रेजेंट है, टू थ्री, शाबाश। अगला आओ, कितनों को समझ आता है कि अगर सी जो है, सेट सी, वो बी के अंदर है तो उनका यूनियन बी बन जाएगा, उनका इंटरसेक्शन सी बन जाएगा। कितनों को समझ आता है बताओ फटाफट, बताओ फटाफट। सी जो है बी के अंदर है बेटा, ये सी बी के अंदर है, तो यूनियन क्या बन जाएगा? बी। ये मत बोलना सर जी सी दो बार आ जाएगा, sets में एलिमेंट को एक ही बार लिखा जाता है, तो इनका यूनियन तो बी ही बन जाएगा और इनका कॉमन पार्ट इंटरसेक्शन सी बन जाएगा। आता है समझ? Got it sir, got it sir, नजारे आगे सर, अरे शाबाश, वेरी गुड। तो मैं यहां पे कुछ एलिमेंट्स लिख देता हूं थोड़ा दिखाने के लिए। ये रहा सी का एलिमेंट और ये रहे बी के एलिमेंट।
अब देखो ऐसा कौन सा पार्ट है जो कॉमन है, ऐसा कौन सा पार्ट है जो दोनों में साइमल्टेनियसली है? सी वाला पार्ट। ये ब्लू भी है, ये ग्रीन भी है, ये ब्लू भी है, ये ग्रीन भी है। अब आता है यूनियन। ऐसा कौन सा, अच्छा यूनियन क्या होता है? सब कुछ उठा लो यार, सी भी उठा लो, बी भी उठा लो, क्या मिलेगा? बी मिलेगा। One two one two three four, इन दोनों का यूनियन क्या बनेगा? इन दोनों का यूनियन क्या बनेगा? सी बनेगा। तुमने ये भी उठा लिया, ये भी उठा लिया, अरे ये तो उसके अंदर ही था, तो यही तो आएगा, वही तो आएगा। शाबाश, ओ मैं क्या बल्ले। तो ये एक बेसिक सा ऑब्जर्वेशन हो गया। शाबाश, आगे चलो। अब ये लग रहा खतरनाक, माशाअल्लाह डिसेंटली खतरनाक लग रहा है, बट ये इतना चुम्मू सी चीज है पूछने की हद ही नहीं। ये तुमको मैं वेन डायग्राम से दिखाऊंगा ताकि तुम्हें वेन डायग्राम का भी अच्छा सा अंडरस्टैंडिंग होना शुरू हो जाए। ये मैंने बनाया बेटा ए, ये बनाया मैंने बी, और यहां बना देते हैं सी, ठीक है, ए बी सी बना दिए। इसे ए कह देते हैं, इसे बी कह देते हैं, इसको सी कह देते हैं। मुझे चैट में बताओ, चैट में बताओ ऐसा कौन सा पार्ट है जो बी यूनियन ए और सी में कॉमन है। मैं नाम दे देता हूं, नाम दे दूं, इसको कह देते हैं x one, x two, x three, x three यहां कह देते हैं। मुझे नाम बताना बेटा, सिर्फ नाम, नाम बताना। X four, x five, x six, x seven. मैंने छोटे छोटे हिस्सों को नाम दे दिए, छोटे छोटे हिस्सों को नाम दे दिए, x one, x two, x three, x four, x five, x six, x seven. जरा मुझे ये बताओ बी यूनियन ए और सी में कॉमन क्या है? व्हाइट का यूनियन और ग्रीन में कॉमन क्या है बताओ? व्हाइट पूरा और ग्रीन इनमें कॉमन क्या है ये बता दो बस। व्हाइट पूरा कह रहा हूं मैं, व्हाइट पूरा है, बी यूनियन ए, ये और ये पूरे पूरे हैं, उसका कॉमन विद ग्रीन। काफी बच्चे सही कह रहे हैं, बट एक दो बच्चे एक्स सेवन अकेला बोल रहे हैं। मैं मार्क कर रहा हूं, मार्क कर रहा हूं, देखो देखो, ये रहा ए यूनियन बी, पूरे का पूरा ए यूनियन बी। क्या बनेगा बेटा? ए यूनियन बी, पूरा ए उठा लो, पूरा बी उठा लो, सब कुछ उठा लो, X four, x five, x six, x seven. ये रहा आपका ए यूनियन बी, यस और नो? ये रहा ए यूनियन बी। अब इसका कॉमन पार्ट बताओ सी के साथ, कॉमन पार्ट बताओ सी के साथ।
सी है मेरा x three, x five, x six, x seven. अब सारे सही जवाब दे रहे हैं, अब सारे सही जवाब दे रहे हैं। सर फाइव, सिक्स और सेवन कॉमन पार्ट है, फाइव, सिक्स और सेवन कॉमन पार्ट है, शाबाश। तो ये चीज जो है ये आ गई x five, x six, x seven. Try to see, ये भी सेम है। देखो सी इंटरसेक्शन बी क्या है, सी इंटरसेक्शन बी, सी और बी में कॉमन एक्स फाइव और x seven. Do you all agree? Tell me in the chat. C और बी में कॉमन एक्स फाइव और एक्स सेवन है। Do you all agree? X five और एक्स सेवन। अब बताओ सी और ए में कॉमन क्या है? सी और ए में, सी और ए में कॉमन क्या है? एक्स सिक्स और एक्स सेवन, एक्स सिक्स और x seven. Do you all agree? क्या मैं एक्स सेवन को दोबारा लिखूं? Tell me in the chat. क्या मैं एक्स सेवन को दोबारा लिखूं? बताओ जरा, एक्स सेवन को दोबारा लिखूं? एक्स सेवन को दोबारा लिखूं? नो सर, एलिमेंट्स को रिपीट नहीं किया जाता जब सेट लिखते हैं। तो यहां पर मैं सेट के एलिमेंट लिख रहा हूं तो एलिमेंट रिपीट नहीं होगा। तो देख लो दोनों सेम ही तो आ गए। तो ये ऐसी चीजें हैं जो आपको प्रूव करनी नहीं है, वेन डायग्राम से देख के फीलिंग आ जाती है और कुछ नहीं। बट आपको ये बेसिक से याद रखना है कि इंटरसेक्शन ना यूनियन पे टूट जाता है, बस इंटरसेक्शन यूनियन पे टूट जाता है। C intersection B union C intersection A, जैसे मल्टीप्लाई एडिशन पे टूट जाता है, C multiply by B plus A टूट जाता है ना बेटा, C multiply B plus C multiply A. याद करने का तरीका बता रहा हूं, याद करने का तरीका, ऐसे ही इंटरसेक्शन यूनियन पे टूट जाता है। अब समझ आ गया? अब समझ आता है? तो याद करने का तरीका है, याद कर लोगे कुछ जगह पे हेल्प करेगा, बहुत ही मात्र सी थोड़ी सी जगहों पे, मेजर कहीं पे हेल्प नहीं करेगा। शाबाश। ऐसे ही यूनियन भी इंटरसेक्शन पे टूट जाता है, यूनियन भी इंटरसेक्शन पे टूट जाता है और कुछ भी नहीं। तो ये जो प्रॉपर्टी है एक बेसिक सा प्रॉपर्टी है, काम कहीं नहीं आएगी, बुक्स में दी होती है, इस करके बता दिया मैंने, बस डरना नहीं है और कोई रीजन नहीं है, और इसका कोई काम नहीं आना जिंदगी में। ये लो, ये हमने ऑब्जर्व कर लिया, ये ऑब्जर्व कर लिया। अब सी तुम ऑब्जर्व करो भाई, ये तो तुमसे तुम्हारा ही बनता है, ये तुम ऑब्जर्व करो। सर इसमें ऑब्जर्व करना क्या है? ऑब्जर्व ये करना कि ये डेफिनेशन है, इट्स अ डेफिनेशन। अगर दो sets में कुछ भी कॉमन ना हो तो उसको कहते हैं डिसजॉइंट सेट। अगर सी इंटरसेक्शन बी फाई है, यानी कि इसमें कुछ भी कॉमन नहीं है, तो उसको कहते हैं डिसजॉइंट Sets. बस और कुछ नहीं, सिर्फ डेफिनेशन है, डिसजॉइंट Sets. ठीक।
यहां पे ना एक बड़ी प्यारी चीज मेरे दिमाग में आ रही है बेटा, जवाब देना। मैं कहा जवाब देना। मान लो ए और बी डिसजॉइंट है, ए इंटरसेक्शन बी फाई है, ये रहा ए और ये रहा बी, ए बी दोनों अलग अलग है, दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं है, दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं है। तो अगर मैं बात करूं, सोचना, आउटसाइड ए, आउटसाइड ए वो कैसा दिखेगा? ऐसा दिखेगा। आउटसाइड ए ऐसा दिखेगा। Tell me in the chat, yes और no. This will be outside A, outside A. So do you agree, अगर दो सेट डिसजॉइंट हैं तो एक जो है वो दूसरे के आउटसाइड में आएगा, एक जो है वो दूसरे के आउटसाइड में आएगा। Do you all agree? अगर दो Sets आपस में डिसजॉइंट हैं तो एक जो है दूसरे के आउटसाइड में आएगा। इस ऑब्जर्वेशन को दिमाग में रखिएगा क्योंकि इसको मैं यूज करूंगा अभी दो मिनट के बाद। कॉम्प्लीमेंट, ये जो मैंने आउटसाइड वर्ड यूज किया उसको कॉम्प्लीमेंट कहते हैं बेटा। तो whenever this is A and I ask you outside A, it means I am asking A complement. What is A complement? X such that X A के बाहर है बट यूनिवर्सल के अंदर है, इस उस डब्बे के अंदर है। ये समझना बहुत जरूरी है। ये मेरा यूनिवर्सल, यूनिवर्सल मतलब मैं इसके बाहर जा ही नहीं सकता। और मैंने तुमसे पूछा इसका कॉम्प्लीमेंट, जरा मुझे चैट में बताओ, अगर ये मेरा यूनिवर्सल है तो इसका कॉम्प्लीमेंट क्या आएगा? कॉम्प्लीमेंट क्या आएगा? इसके बाहर, इसके बाहर बचा फाइव और सिक्स। थोड़ी शरारत करना हूं, डरना मत। अगर मैं यहां यूनिवर्सल में, यूनिवर्सल में वन से लेके एट तक ले लेता तो मेरा कॉम्प्लीमेंट क्या आता? तो मेरा कॉम्प्लीमेंट क्या आता बता दो, तो मेरा कॉम्प्लीमेंट क्या आता? अगर यूनिवर्सल में वन से लेके एट तक ले लेता तो मेरा कॉम्प्लीमेंट क्या आता? सर जी फाइव सिक्स सेवन एट। तो समझ रहे हो, यूनिवर्सल मुझे दिया जाएगा, यूनिवर्सल को देखकर मैं अपना आंसर बताऊंगा। सबको समझ आ गया? मैंने बिगिनिंग में कहा था कि यूनिवर्सल दिया जाएगा, आपसे नॉर्मली पूछा नहीं जाएगा, ठीक है। कभी कभार कह देते हैं कि what can be a possible scenario, what can be possible universal, तो गिवन से बड़ा कोई भी बता दो। बट अगर हम न्यूमेरिकल की बात करें तो वो आपको देंगे और उसके मुताबिक आपको सॉल्विंग करनी होगी। शाबाश, ले भाई आगे देखो, ये आता है समझ? सर ऑब्वियसली आता है। ए कॉम्प्लीमेंट का कॉम्प्लीमेंट ए ही होगा। ये ए है और ये ए के बाहर है। बेटा ये जो बाहर है बाहर, उसके बाहर क्या है? ए कॉम्प्लीमेंट के बाहर क्या है? ए। यस और नो? बट ऑब्वियस। तो कॉम्प्लीमेंट का कॉम्प्लीमेंट मुड़ के सेट आ जाएगा। आप ए के बाहर गए, फिर उसके फिर बाहर आ गए, तो ए ही आ जाएगा। शाबाश। अब ये बताओ, ये आता सबको समझ? ये किसी बच्चे ने पहले भी जवाब दिया था मुझे, एक बच्चा पहले भी जवाब दे रहा था, sir ji A union A complement तो यूनिवर्सल बन जाएगा। किसी ने जवाब दिया था ना मुझे, सर जी बिल्कुल ऑब्वियस ही बात है, ये ए है और ये ए कॉम्प्लीमेंट है, दोनों उठा लोगे क्या बन जाएगा? पूरा यूनिवर्सल। तुमने ए भी ले लिया, ए के बाहर भी सब ले लिया, क्या बनेगा? यूनिवर्सल। मैं कहा टेंशन ही खत्म हो गई। बिल्कुल ठीक। यश कह रहा सर ए के बाहर कुछ है ही नहीं। बेटा क्यों नहीं है, कुछ तो होगा। कुछ नहीं होगा तो फिर ए खुद ही यूनिवर्सल होगा। अगर ए के बाहर कुछ भी नहीं बचा तो ए क्या हो गया? खुद ही यूनिवर्सल बन गया। ठीक, आई शाबाश। ये मैंने तुमको पहले ही ऑब्जर्व कराया, यस और नो। अगर दो सेट्स आपस में डिसजॉइंट हैं तो एक जो है दूसरे के आउटसाइड में होगा, यस और नो। अभी के अभी ऑब्जर्व किया था, ये ए है ये बी है, दोनों अलग अलग बैठे हैं, दोनों में कुछ कॉमन नहीं है। ये ए है ये बी है, दोनों में कुछ कॉमन नहीं है, तो एक जो है वो दूसरे के आउटसाइड में होगा, दूसरे के आउटसाइड में होगा। आई शाबाश, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। एक बच्चा कह रहा है सर ये बता दो दोबारा। बेटा ये कुछ भी नहीं है। अच्छा बेटा तुम बताओ, आ जाओ सारे यहां पे आ जाओ। ये ए है, ये ए कॉम्प्लीमेंट है। मैं यहां पे कह देता हूं x1, यहां पे कह देता हूं x2। मुझे जरा बताओ, ए के अंदर x1 है, ए कॉम्प्लीमेंट में x2 है। अगर मैं तुमसे पूछूं ए के बाहर क्या है, बताओ फटाफट, ए के बाहर क्या है, तुम बोलोगे सर जी x2 है। x2 तो बोल दोगे, पर ये पेन चेंज हो गया बेटा जी, पीछे चलो ये। हाँ, मैं तुमसे पूछूं ए के बाहर क्या है, तुम कहोगे x2। अगर मैं तुमसे पूछूं ए कॉम्प्लीमेंट यानी कि इस व्हाइट पार्ट के बाहर क्या है, अब बोलो इस व्हाइट पार्ट के बाहर क्या है, अब बोलो x1 है, x1 यश x1। ये व्हाइट पार्ट सिर्फ ये वाला हिस्सा है, ये वाला हिस्सा भैया, इसके बाहर क्या आएगा? इसके बाहर ये आएगा। ए के बाहर ए कॉम्प्लीमेंट है, ए कॉम्प्लीमेंट के बाहर ए है। समझ गए? अब अब क्लियर हो गया? ठीक। तो कॉम्प्लीमेंट यानी कि ए के अलावा, तुमने उसका फिर कॉम्प्लीमेंट किया तो मुड़ के ए ही आ गया। शाबाश, आगे चलो। डी मॉर्गन लॉ बहुत प्यारे बच्चों का फेवरेट होता है, डी मॉर्गन लॉ बहुत बच्चों का फेवरेट होता है डी मॉर्गन लॉ।
पहले याद करने का तरीका और फिर इसको विजुअलाइज करने का तरीका, दोनों करेंगे हम। आओ जरा, एक बच्चे ने बड़ा प्यारा सवाल पूछा, सर जी यूनिवर्सल का कॉम्प्लीमेंट क्या होगा, यूनिवर्सल के बाहर क्या होगा? फाई। यूनिवर्सल के बाहर जा ही नहीं सकते, राइट? तो अगर आपको यूनिवर्सल का कॉम्प्लीमेंट पूछेंगे तो फाई आ जाएगा। आ जाओ बेटा, याद करने का तरीका बहुत आसान है। ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट क्या होता है? A complement intersection B complement, यानी कि यानी कि कॉम्प्लीमेंट को अंदर ले जाओ, अंदर ले जाओ और यूनियन को उल्टा कर दो। सेम चीज इंटरसेक्शन के साथ भी होती है। ए इंटरसेक्शन बी का कॉम्प्लीमेंट, कॉम्प्लीमेंट को अंदर ले जाओ, ए कॉम्प्लीमेंट बी कॉम्प्लीमेंट और इसको उल्टा कर दो। तो याद करना तो बहुत ईजी है। अब इसको विजुअलाइज करते हैं और बाद में इसका एप्लीकेशन देखेंगे। विजुअलाइज कैसे करेंगे? वेन डायग्राम से करेंगे। ये लो भैया, ये बनाया ए और ये बना दिया हमने बी, राइट? बेटा जरा मुझे बताओ, do you all agree A union B का कॉम्प्लीमेंट यानी कि ए और बी के पूरा बाहर, पूरा बाहर, ए और बी के बाहर का पार्ट। अच्छा, अब जरा ध्यान देना, अब थोड़ा दिमाग लगेगा। ये क्या है? ये अब मैं बना रहा हूं, ध्यान से देखना। सबसे पहले बनाओ ए कॉम्प्लीमेंट, यानी कि ए के बाहर ये बनाया ए कॉम्प्लीमेंट, ध्यान से देखना, ये बना दिया ए कॉम्प्लीमेंट, लो जी बना दिया, राइट। अब सुनो, अब बनाओ बी कॉम्प्लीमेंट, बी के बाहर। अब जरा मुझे बेटा ये बताओ, ऐसा कौन सा पार्ट है जहां पे येलो भी आ रहा है और रेड भी आ रहा है? बताओ ऐसा कौन सा पार्ट है जहां पे येलो रेड साइमल्टेनियसली आ रहे हैं, इंटरसेक्शन, इंटरसेक्शन। सर जी ये जो बाउंड्री है ना, इस बाउंड्री के बाहर, यस और नो, चैट में बोलो यस और नो, ये जो व्हाइट बाउंड्री है इसके बाहर रेड और येलो साइमल्टेनियस है, इंटरसेक्शन है। तो जब मैं कह रहा हूं इस व्हाइट बाउंड्री के बाहर, इसका मतलब क्या हुआ? ए यूनियन बी के बाहर, ए यूनियन बी के बाहर, आता है समझ? ए यूनियन बी के बाहर। तो ये आप विजुअलाइज कर सकते हो, राइट। तो इस तरह से इसको विजुअलाइज करते हैं और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सेट्स, पर्टिकुलर सेट्स में ये बहुत ज्यादा काम नहीं आएगा, बट अगले चैप्टर्स में ये काफी जगह पे काफी क्रिटिकल रोल प्ले करेगा, तो आपको ये याद रखने हैं। और याद करना बहुत आसान है, कॉम्प्लीमेंट अंदर जाता है, यूनियन का इंटरसेक्शन बन जाता है, कॉम्प्लीमेंट अंदर जाता है, इंटरसेक्शन का यूनियन बन जाता है, काम खत्म, और कुछ भी नहीं, और कुछ भी नहीं।
राइट। एक बच्चा कहता, एक बच्चा कहता सर आपने यूनियन समझाया, मान लो ये ए है और ये बी है, सर जी अगर ये दोनों अलग अलग बैठे हैं, मान लो इसमें है वन टू और थ्री, इसमें है फोर और फाइव, अगर ये दोनों अलग अलग बैठे हैं इनका यूनियन क्या होगा? बच्चों जरा मुझे इन दोनों का यूनियन बताओ, मुझे इन दोनों का यूनियन, यूनियन बताओ। इसमें वन टू थ्री है, इसमें फोर फाइव, दोनों अलग अलग है, डिसजॉइंट है, इनका यूनियन बताओ क्या होगा? यूनियन पूछ रहा हूं मैं। हाँ, दो बच्चे गलत जवाब दे रहे हैं और फिर स्पैमिंग कर रहे हैं। कमबख्त तो स्पैमिंग करनी है, सही जवाब पे करो। यूनियन पूरा ए उठा लो, पूरा बी उठा लो। एक तो तुम लेट आते हो, ये दो बच्चे जो भी हैं, एक तो लेट आते हो, ऊपर से गलत जवाब देते हो, ऊपर से स्पैमिंग करते हो, वो पाप लगेगा, माता रानी देख रही है क्या कर रहे हो। तो यूनियन मतलब ए भी रख लो, बी भी रख लो, सब कुछ उठा लो, सब कुछ उठा लो, दैट इज यूनियन. तो ऐसे ही बनेगा, ठीक है, okay. Difference, difference of set, इसको पढ़ना कैसे है, इसको पढ़ना कैसे है, सुनो मेरी बात। जब ए माइनस बी लिखा हो, ऐसे भी लिखते हैं और ऐसे भी लिख देते हैं, ठीक है। इसका मतलब होता है, इसका मतलब यार वर्ड्स पे ध्यान देना, रिमूव बी फ्रॉम ए, भैया बी के एलिमेंट्स ए में से रिमूव कर दो, that is the meaning. Remove कह रहा हूं, रिमूव। तो जरा मुझे बताओ, इसमें से जब इसके एलिमेंट रिमूव कर देंगे तो क्या बचेगा? Remove these elements from here, तो क्या बचेगा? रिमूव, वर्ड रिमूव है, रिमूव याद रखना। Remove these elements from here, तो क्या बचेगा? वन। बिल्कुल सही है। अब सोच के जवाब देना, अब सोच के जवाब देना। Remove these elements from here, क्या बचेगा? Remove these elements from here, क्या बचेगा? सर जी ये एलिमेंट तो यहां पे है ही नहीं, ये एलिमेंट तो यहां पे है ही नहीं, हाँ तो कुछ नहीं रिमूव होगा, वन टू थ्री बचेगा। भैया तुम ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनना, तुमने यहां पे भी तो टू को रिमूव किया था, थ्री को रिमूव किया था, फोर का कुछ नहीं किया क्योंकि फोर यहां पे था ही नहीं। अब भी फोर यहां पे है ही नहीं, फाइव यहां पे है ही नहीं, तो इसमें से कुछ भी रिमूव नहीं हुआ, तो आंसर वन टू थ्री आ गया, आंसर वन टू थ्री आ गया। तो when I say remove the elements of B from A, मतलब यार बी में ऐसे एलिमेंट जो यहां बैठे हुए हैं उनको हटा दो। अब अगर इसके एलिमेंट यहां बैठे ही नहीं हुए तो कुछ भी रिमूव नहीं होगा, तो ये एज सच ही बच जाएगा, काम खत्म। बहुत बढ़िया। एक बच्चा कहता है सर डी मॉर्गन का एग्जाम्पल दे दो। बेटा वो एग्जाम्पल आगे आएगा, ठीक है, वहां पे भी एग्जाम्पल नहीं आएगा, एग्जाम्पल आगे आएगा डी मॉर्गन का, डोंट वरी। शाबाश। तो सूर्यांश आप ही की बात का जवाब मैंने दे दिया। एक बच्चा कहता है सर आपने यहां से फोर हटाया ही नहीं। बेटा यहां पे फोर है ही नहीं, हटाऊं कैसे? यहां पे फोर है ही नहीं, हटाऊं कैसे? <laughs> सो हटाने का मतलब क्या होता है?
इसमें से जो चीज यहां बैठी है ना उसको हटा दो, बस इस तरह का दिखता है बेटा। ये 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 है, आपने ए में से जो बी वाला पार्ट था, ये वाला पार्ट, वो हटा दिया, वो हटा दिया। God bless you for one K likes. अरे क्या बात है, तुम वन के लाइक करते हो, दिल तो खुश होता है। एक काम करो, जो बच्चे लेट आए थे फटाफट एक लाइक ठोको, नंबर को बढ़ाओ, देखिए कितना बढ़ता है। जो लेट आए थे, पहले वाले तो लाइक कर दिया होगा, जब एकदम से लाइक बढ़ते हैं ना खुशी बड़ी होती है। मैंने ये ऑब्जर्व किया है, जब एकदम से टक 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 बढ़ते हैं ना, एक अलग सी खुशी होती है। तो मैं कहा एकदम से लाइक फटाफट बढ़ाओ, देखिए कितने बढ़ते हैं, कितने बच्चे जो लेट आए थे। शाबाश। <laughs> Shubham, phi is not an element, phi is a set. Okay, जब हम कॉमन की बात करते हैं तो हम एलिमेंट्स कॉमन की बात करते हैं, सेट थोड़ी कॉमन होता है, एलिमेंट्स कॉमन की बात करते हैं। मेरे को लगता है कि वो अभी वन के है तो जब तक ग्यारह सौ नहीं बनेगा तब तक वो दिखेगा नहीं, पर जो भी है तुम लाइक ठोकते रहना, फटाफट वन पॉइंट वन के भी हो जाएगा बेटा। तो ये रहा जो मैंने आपको समझाया अभी, ए बी। तो जरा देखो बेटा, आपने जब ए माइनस बी किया तो ये था, क्या आप देख पा रहे हो कि ये दोनों सेम है? फटाफट देखो, क्या तुम देख पा रहे हो कि ए माइनस बी कुछ और नहीं, common of A with B complement है, common of A with B complement. तुम देख पा रहे हो, ये रहा बी कॉम्प्लीमेंट, ये रहा बी कॉम्प्लीमेंट। क्या तुम देख पा रहे हो कि व्हाइट पार्ट कुछ और नहीं, व्हाइट पार्ट कुछ और नहीं, common part of A with B complement है, common part of A with B complement है, देख पा रहे हो? गोविंद बेटा वो एलिमेंट्स पे डिपेंड करेगा, मैं इस पे डिटेलिंग करूंगा, डोंट वरी। अच्छा वन पॉइंट वन के हो गया, गॉड ब्लेस यू. ये मैं ऐसे ही क्यों बनाता हूं, इस पे मैं कमेंट करूंगा अभी जब सवाल शुरू होंगे, ठीक है? मैं ऐसा क्यों बना रहा हूं, डोंट वरी। एग्जैक्टली, शाबाश। ये एक छोटी सी डेफिनेशन है, इसको जमा इज्जत नहीं देनी, बस डेफिनेशन की तरह दिमाग में रखना है और कुछ नहीं करना। A delta B symmetric difference पढ़ा जाता है, इसका मतलब होता है ए में से बी रिमूव कर दो, बी में से ए रिमूव कर दो और उन दोनों का यूनियन ले लो, बस और कुछ नहीं। देखो फटाफट, देखो फटाफट, ए बी, भैया ए में से बी को रिमूव करो क्या बनेगा? ए में से बी रिमूव करो सर ये बनेगा। अच्छा बेटा बी में से ए रिमूव करो अब क्या बनेगा? सर जी ये बनेगा। बस इन दोनों का जो यूनियन है वो ये है। यूनियन मतलब ये भी रख लो ये भी रख लो, ये मेरा आंसर है। ये ओनली डेफिनेशन है, इसको बिल्कुल भी इज्जत नहीं देनी। नाम कभी आ जाए तो ये इसका मीनिंग होता है, बस मीनिंग पता होना चाहिए।
अब बेटा last and the most important part of this chapter, जिसमें कि सवाल बनेंगे बहुत सारे, वो शुरू हो रहा है। It will take about 20 to 30 minutes to do this part. ध्यान देना, सबसे ज्यादा फोकस तुम्हें यहीं पे रखना है, सबसे ज्यादा फोकस यहीं पे रखना है। ओके, आ जाओ। कार्डिनैलिटी बेस्ड प्रॉब्लम, ये कुछ लिखा है रिजल्ट, देखो जरा रिजल्ट क्या कह रहा है। और अब मैं तुमको कुछ राज की बातें बताऊंगा, राज की बातें ध्यान से सुनना। कहता number of element in A union B is N A plus N B minus N of A intersection B. अब जरा राज की बातों को ध्यान से सुनना बेटा। यस बेटा, आज पूरा सेट खत्म हो जाएगा, just 25 minutes more. N A union B is N A plus N B minus N of A intersection B. सुनो, जब भी तुम चीजों को वेन डायग्राम से देखोगे और तुमको दो sets, दो sets देखने हैं, तुम हमेशा ऐसे ही बनाओगे, ऐसे ही बनाओगे। सर हो सकता है उनमें कुछ कॉमन हो ही ना। हाँ, अगर कुछ कॉमन नहीं होगा, यहां पे कुछ नहीं लिखेंगे, यहां पे कुछ नहीं लिखेंगे, पर बनाएंगे ऐसे ही। पॉइंट समझ गए? तो जब भी आप दो sets का सवाल कर रहे हो, बनाओगे ऐसे ही कट करते हुए। अगर यहां पे कुछ नहीं होगा तो कुछ नहीं लिखोगे, खाली छोड़ दोगे। पहली बात। दूसरी बात ध्यान से सुनो, अभी बहुत इंपॉर्टेंट बात आ रही है। <clears throat> ए बी, जो हिस्सा ये वाला है, ये वाला, ये वाला, यहां पे कुछ नंबर ऑफ एलिमेंट्स होंगे, यहां पे कुछ नंबर ऑफ एलिमेंट्स होंगे, राइट। मान लो यहां पे x1 number of elements है, मैं क्या कह रहा हूं बोलो फटाफट। यहां पे x1 number of elements है, x1 element नहीं है, नंबर ऑफ एलिमेंट्स है। Am I clear to you? Tell me in the chat, am I clear to you? x1 क्या है इस जगह पे? Number of elements, number of elements, क्योंकि अब हम कार्डिनैलिटी की बात कर रहे हैं, अब हम कार्डिनैलिटी नंबर ऑफ एलिमेंट की बात कर रहे हैं, एलिमेंट की बात नहीं कर रहे। शाबाश। ऐसे ही यहां पे कुछ एलिमेंट्स होंगे, 1 2 3 4 5 कुछ एलिमेंट्स होंगे। मान लो यहां पे है x2 number of elements, number of elements की बात कर रहा हूं मैं, नंबर ऑफ एलिमेंट्स। और मान लो ये जो बीच का पार्ट है यहां पे है x3 number of elements, number of elements. तो मुझे जरा बताओ, क्या तुम देख पा रहे हो जब मैं यूनियन की बात करता हूं, यूनियन मतलब ये पूरा, तो इस पूरे में कितने एलिमेंट्स आ जाएंगे? सर जी x1 element यहां पे आएंगे, प्लस x3 elements यहां पे आएंगे, प्लस x2 elements यहां पे आएंगे। Do you all agree? Union में इतने नंबर ऑफ एलिमेंट्स आ जाएंगे। Tell me in the chat, union में इतने नंबर ऑफ एलिमेंट्स आ जाएंगे। ये आता है समझ? नंबर ऑफ एलिमेंट्स, शाबाश। तो जरा मुझे बताओ, ए में कितने एलिमेंट्स हैं? मैक्सिमम बच्चे गलती करते हैं, गलती मत करना। ए में कितने एलिमेंट्स हैं बताओ, पूरे ए में कितने एलिमेंट्स हैं? ए में कितने एलिमेंट्स हैं? सर जी x1 plus x3, शाबाश। बच्चे ने एक ने बोला x1, गलती कर गया। बेटा ए तो पूरा है, पूरा, तो कुछ एलिमेंट्स यहां बैठे हैं, कुछ यहां बैठे हैं। x1 plus x3 number of elements हैं। अब मुझे बताओ बी में कितने एलिमेंट्स हैं? Number of elements in complete B, in complete B, number of elements in complete B, x2 plus x3 है। अच्छा, अब जरा इंटरसेक्शन में बताओ कितने हैं? Number of elements in the intersection कितने हैं? In the intersection sir ji x3 है। तो क्या पड़ोसियों की मदद लेनी पड़ेगी देखने के लिए कि ऑब्वियसली ये जो वैल्यू है उसके बराबर आ रही है? देखो जरा, this plus this minus this, cut cut, बचा क्या x1 plus x3 plus x2। क्या पड़ोसियों की मदद लेनी पड़ेगी देखने के लिए बराबर आ रहे? नहीं सर, ऑब्वियस ही बात है, बहुत ही ऑब्वियस ही बात है। ये पहला और मोस्ट बेसिक फॉर्मूला है, ठीक है। अभी अभी इसको हम यूज करना सीखेंगे, इस पर सवाल बहुत अच्छे बनते हैं, पप्पी सवाल नहीं बनेंगे, अच्छे सवाल बनेंगे इस पे, अभी देखेंगे बहुत प्यारे प्यारे सवाल बनेंगे। तो जैसे ये दो के लिए है, ऐसे ही तीन के लिए भी होता है, और इस पे हम आएंगे इसको प्रैक्टिस करने के बाद, ठीक है, इसको प्रैक्टिस करने के बाद इस पे आएंगे। तो पहले वन को उठाओ, आ जाओ बेटा यहां पे। बेटा अब मैं तुमको एक नाम, नाम की कला बता रहा हूं, समझ? <laughs> यस ऑफ कोर्स अखिलेश, नामकरण करने लगे हैं, अगर ये सीख लोगे तुम किसी भी सवाल में नहीं फंसोगे, चाहे वो मेन का है, चाहे वो एडवांस का है, चाहे वो स्कूल का है, कोई भी हो। सुनो मेरी बात, हमेशा जब भी दो सेट्स बनाने हैं तो ऐसे बनाने हैं, नंबर वन। नंबर टू, आपको यहां के नंबर ऑफ एलिमेंट अलग से लिखने हैं। ये जो पार्ट है, इतना पार्ट, इसके नंबर ऑफ एलिमेंट्स अलग से लिखने हैं। इतना जो पार्ट है इसका, ये इसके नंबर ऑफ एलिमेंट्स अलग से लिखने हैं। एंड इतना जो पार्ट है कॉमन वाला, इसके नंबर ऑफ एलिमेंट्स अलग से लिखने हैं हमेशा। पहले तो नंबर ऑफ एलिमेंट्स अलग अलग लिखने हैं, समझ गए? अब सुनो मेरी बात, शब्दों से खेलेंगे तुम्हारे साथ। <clears throat> x1 क्या है? x1 क्या है? नंबर ऑफ एलिमेंट्स, अब ध्यान से सुनना, इन ओनली ए, ये ओनली ए बड़ा इंपॉर्टेंट है। x1 plus x2 क्या है? Sorry x3, या एक काम करो, sorry sorry wait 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 wait, ऐसे सॉरी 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 ऐसे लिखो, number of elements in only A, number of elements in A, number of elements in only B, number of elements in B. अब देखो, अब देखो समझ आ रहा है मैं क्या कहना चाह रहा हूं, किस किस को समझ आ रहा है मैं ये शब्दों से कैसे खेल रहा हूं। Number of elements in A, भैया ए क्या था, ये पूरा, ये पूरा ए है, इसमें कितने एलिमेंट्स आएंगे, x1 plus x3। पर जब मैंने बोला, अब सुनो, जब मैंने बोला number of elements in only A, x1, x1 जो है वो सिर्फ ए में है, ये देख पा रहे हो, x3 जो है वो ए में भी है, बी में भी है, x3 जो है वो ए में भी है, बी में भी है, बट x1 जो है वो सिर्फ ए में है। तो याद रखना, ए लिखा है या ओनली ए लिखा है, इसमें बहुत फर्क है। ए लिखा है या ओनली ए लिखा है, इसमें बहुत फर्क है। ऐसे ही ओनली बी की बात करें तो x2, तो x2, but अगर बी की बात करें तो x2 plus x3। अब सुनो मेरी बात, सवाल, यस बेटा आप सही कह रहे हो सुजल। अब सुनो सवालों में लगाते कैसे हैं, सवालों में लगाते कैसे हैं, एक मिनट, ये बता दिया मैंने। अब सुनो मेरी बात ध्यान से सुनना बेटा, ये सीख लिया तो अगला पार्ट आगे से आगे इंटरेस्टिंग होता जाएगा। In a school every teacher teaches either math और फिजिक्स, एंड कितना लिखा है, 15 teach math, 24 teach physics, while 6 teach both. अब मेरी बात सुनना, सवाल करना कैसे है बेटा। आपको दिया गया है, कितने पढ़ाते हैं मैथ भाई, मैथ कितने पढ़ाते हैं, 15, और फिजिक्स पढ़ाते हैं 24। अभी ध्यान से सुनो, अप्रोच बताने लगा हूं। 6 पढ़ाते हैं बोथ, बोथ 6। पूछा क्या गया है, number of teacher. Do you agree, ये पूछा गया, tell me in the chat, do you agree, ये पूछा गया है। Every teacher teaches math और physics, every teacher teaches either math और फिजिक्स। तो अगर मैं पूरे टीचर पूछ रहा हूं, मतलब भैया सारे फिजिक्स और सारे मैथ उठा लो, बताओ कितने टीचर हैं। यहां पे ना अभी तुमको बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट बताने वाला हूं, जो अगर नहीं पता होता तो मैक्सिमम जगह बच्चे कंपटीशन में गलती करते हैं। बस थोड़ा धैर्य रखो, पेशेंस रखना, बहुत कैंट कंसेप्ट बताने वाला हूं। तो जब तो सवाल ना बेटा सुनो मेरी, जब तो सवाल ऐसा हो कि सारा डाटा दिख रहा है, फॉर्मूला रेडीमेड बना हुआ है, फॉर्मूला रेडीमेड बना हुआ है, तो तो हमेशा फॉर्मूला लगा दो, तो ज्यादा मत सोचो, डायरेक्ट फॉर्मूला लगा दो। मुझे फॉर्मूला कहता है कि ये ना ऐसा होता है, सिर्फ फॉर्मूला, मैंने कुछ नहीं किया, सिर्फ फॉर्मूला लगा दिया डायरेक्ट वाला। मुझे ये भी पता है, मुझे ये भी पता है और मुझे ये भी पता है। कितना बन गया, जो भी बन गया यार, ये नौ थर्टी थ्री।
एक बात ध्यान से सुनो मेरी बात, इससे पहले कि मैं बी पे आऊं जहां पे थोड़ा अलग कैटेगरी ऑफ सॉल्यूशन बनेगा, अलग कैटेगरी ऑफ सॉल्यूशन, इस लाइन की पहले इज्जत करना सीखो। ये एक ऐसी लाइन है जिसकी की बहुत इज्जत है। क्यों? क्योंकि अगर ये ना होती तो तुम्हारी लंका लग जाती। क्यों? क्योंकि ये लाइन ना होती तो तुम फिर भी ऐसे ही सॉल्व करते और आंसर गलत आता। सर ये क्या मतलब हुआ? कितनों के कान खड़े हो गए चैट में बताओ। अगर ये लाइन ना होती तो तुम ऐसे ही सॉल्व करते और ये आंसर गलत होता। कितनों के कान खड़े होते हैं ये बात सुन के मुझे बताओ। ऐसे ही थोड़ी ना भाई तुम्हारा भाई पढ़ा रहा है, कैंट बातें बताने वाला हूं, सुनो मेरी बातें आराम से। अब सुनो मेरी बात, अगर ये लाइन ना होती तो तुम्हारा जो टोटल नंबर ऑफ टीचर्स है वो इससे ज्यादा होता। यस और नो? इससे ज्यादा होता। यहां पे तुमने सिर्फ फिजिक्स और मैथ के टीचर उठाए क्योंकि तुमको गिवन था कि हर एक टीचर या तो फिजिक्स पढ़ा रहा है या मैथ पढ़ा रहा है, तो टोटल जो टीचर्स होंगे वो पी यूनियन एम होंगे। पर अगर ये लाइन गिवन ना होती, अगर ये लाइन गिवन ना होती तो आपका आंसर आता total teachers is greater than equal to this, ऐसा आंसर आता। आया समझ? अगर ये लाइन ना होती तो तुम्हारा आंसर आता total teachers is greater than equal to this, equal to this ना आता। तुम्हारे ऑप्शन कभी ऑब्जेक्टिव लगाओगे वहां पे कुछ सवाल होंगे जहां पे ये लाइन नहीं होगी और वहां पे आंसर ना ग्रेटर देन इक्वल टू दिया होगा और तुम अपना माथा पकड़ लोगे कि यार ग्रेटर देन इक्वल टू कैसे है, तो इक्वल ही आएगा। और भैया तुमने इक्वल पी यूनियन एम निकाला है। अगर ये लाइन ना होती तो पी और एम के अलावा और टीचर्स भी हो सकते थे, तो टोटल टीचर इससे ज्यादा आते। किस किस को समझ आ गया चैट में लिख दो, नजारे आ गए। हैशटैग वीएलओपी लिख दो फटाफट, और लाइक ठोकना मत भूलना क्योंकि बहुत कैंट पॉइंट बता रहा हूं। शुभन आज से पढ़ना शुरू हो जाओ, आज से सब कुछ आ जाएगा, टेंशन मत लो। फटाफट चैट में बता दो। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, छागे छागे छागे, वीएलओपी समझ आ गया, नजारे आ गए। सो ये लाइन की बहुत इज्जत है। मैं यहां पे मार्क कर रहा हूं star, if star is not given, ये रहा, ये याद रखना, टोटल टीचर इससे ज्यादा होता अगर स्टार ना दिया होता।
जा रहे हैं। अच्छा अब आगे चलते हैं, बी पार्ट पे चलो। बी पार्ट, या पहले तो इसको उधर लेके आओ, ये मुझे पसंद नहीं है इधर। इधर आ भाई तुम, आजा आजा, मैं क्या आजा आजा। बी पार्ट, बी पार्ट। अब सुनो मेरी बात, अब बी में सीखो। The number of teachers who teach physics only, ये ओनली से दिमाग चमक रहा है, ओनली आ गया, थोड़ा केयरफुल होना पड़ेगा। और उसने ओनली पूछा है, तो जब भी ऐसे शब्द आ जाएं, how many teach physics only, how many teach one subject only, हमेशा वेन डायग्राम से करो। और वेन डायग्राम से कैसे किया जाता है देखो, दो सेट्स हमेशा ऐसे ही बनाने हैं, ये P है ये M है। नंबर ऑफ एलिमेंट्स यहां के अलग लिखने हैं, यहां के अलग लिखने हैं, यहां के अलग लिखने हैं। अब देखो डाटा के मुताबिक मैथ कितने बंदे पढ़ाते हैं, 15। मैथ, मैथ क्या है मेरा, वहां देखो मैथ है x2 plus x3, इसकी वैल्यू 15 है। How many teach math, 15, तो x2 plus x3 15। मैं फिर बोल दूं, इस खाने के अलग, इस खाने के अलग, इसके अलग, सबके अलग अलग नंबर लिखने हैं। फिर फिजिक्स 24, फिजिक्स है x1 plus x3 24। अब देखो पूछा क्या है, पूछा है ओनली फिजिक्स, तो आपसे पूछा है x1। Do you all agree? आपसे x1 पूछा है, तो क्या मैं यहां से x1 निकाल सकता हूं? यहां से x1 निकाल सकता हूं? यस सर निकाल सकता हूं, प्रोवाइडेड, प्रोवाइडेड मैंने एक चीज सोच ली होती जो सारे बच्चे भूल जाते हैं, पर मैं नहीं भूलूंगा कि मुझे टोटल नंबर ऑफ टीचर्स पता है। टोटल नंबर ऑफ टीचर्स पता है। पिछले ही सवाल में निकाले बेटा, यस और नो? पिछले ही सवाल में सॉरी इसकी जरूरत ही नहीं है, sorry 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 sorry, क्या करता हूं मैं, सॉरी सॉरी, एक चीज भूल गया था, एक्स थ्री, एक्स थ्री पता है 6, सॉरी पहले मैं वो तो लंबे मेथड पे चला गया था, लंबे मेथड की जरूरत नहीं थी, सीधे पता है। तो यहां से मैं एक्स वन बता दूंगा 18, यहां से एक्स वन बता दूंगा। वो पहले मैं लेंथ ही चल गया। ये जो लगाया ना ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जब भी ये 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 फसाद आ जाएगी ना ओनली वाली, बेटा प्लीज फॉर्मूले मत लगाना, वेन डायग्राम से सॉल्व करना। मैं कहा पटाख सवाल खत्म हो जाएगा, पटाख पटाख सवाल खत्म होगा।
ये सवाल देखो, in a class 60% passed physics, 58% mathematics, what percentage of student passed both, क्या लिखा है, both their physics and maths. क्या पूछा बेटा? इंटरसेक्शन पूछा, यस और नो, इंटरसेक्शन पूछा है। जब जो चीज पूछी गई है वो बहुत डायरेक्ट है तो हमेशा फॉर्मूला लगाओ, तो सिर्फ फॉर्मूला लगाओ। जब जो पूछा गया है वो डायरेक्टली फॉर्मूले से आ रहा है, फिर बेटा ज्यादा दिमाग नहीं लगाना, फिर नहीं तुम्हारे घुमाना फिराना, फिर तुमने घुमाना फिराना नहीं है। वेन डायग्राम की हेल्प तब लेनी है अगर जो चीज पूछी गई है वो थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड है, यानी कि ओनली वाला वर्ड लगा हुआ है, ओनली वाला वर्ड लगा हुआ है, तो तुमने वेन डायग्राम पे जाना है। यहां तो बेटा इंटरसेक्शन पूछा, उधर ले जाओ, तो n of P plus n of M minus union. अब क्योंकि बेटा परसेंटेज की बात हो रही है तो टोटल मान लिया 100, परसेंटेज की बात हो रही है टोटल 100 हो गए। P कितना भाई 60, मैथ कितना है 58, तो यहां से तुम्हारे पास आराम से इंटरसेक्शन आ गई। इस सवाल का पर्पस बस ये था कि अगर ना यूनियन या इंटरसेक्शन डायरेक्ट पूछा गया है तो फॉर्मूला ही लगाओ, तो कुछ नहीं लगाना, डायरेक्ट फॉर्मूले से आ रहा है। बट अगर वो ओनली वाला वर्ड आ जाए तो तुमने वेन डायग्राम पे जाना है, अगर ओनली वाला वर्ड आ जाए। यहां पे देखो, अब यहां बेटा वेन डायग्राम आ रहा है, वेन डायग्राम आ रहा है, ध्यान से देखो, वेन डायग्राम कह दिया, सॉरी डी मॉर्गन लॉ आ रहा है। एक बच्चा कहता है डी मॉर्गन लॉ की एप्लीकेशन बता दो, डी मॉर्गन लॉ आ गई application. In a survey of 600 students in a school, 150 students were found to be drinking tea. अच्छा जी, मुझे टी पता है, कितना पता है? 150। 225 कॉफी, ओके जी कॉफी पता है 225, 100 बोथ। मैं क्या अभी तक जो डाटा है बहुत ही प्यारा है, सब कुछ दे दिया उसने। पूछा गया find how many students were drinking neither tea nor coffee. अब ध्यान से सुनना, neither tea nor coffee, neither tea, tea complement, tea नहीं पी रहा मतलब tea complement and not coffee. ये आता समझ, ये पूछा गया बेटा, neither tea nor coffee, tea भी नहीं पीता एंड कॉफी भी नहीं पीता, कुछ नहीं पीता दोनों में से। अब यहां पे तुमको डी मॉर्गन लॉ हेल्प करता है कि बेटा ये तो टी यूनियन कॉफी का कॉम्प्लीमेंट है, यस और नो। यहां पे तुम्हें डी मॉर्गन लॉ ने हेल्प की, tell me in the chat yes और नो। तुम्हें इसका फॉर्मूला नहीं पता पर यूनियन का फॉर्मूला पता है।
कितने बच्चे समझते हैं तुमसे पूछा गया है टी यूनियन कॉफी के बाहर कितने एलिमेंट हैं, टी यूनियन कॉफी के बाहर कितने एलिमेंट हैं। तो डू यू अंडरस्टैंड, तुमसे पूछा गया है total minus T union coffee. Tell me in the chat yes और नो। टी यूनियन कॉफी के बाहर कितने एलिमेंट हैं भैया, टोटल में से टी यूनियन सी हटा दो। Tell me in the chat yes और नो। तुमसे पूछा गया है टी यूनियन कॉफी के बाहर कितने एलिमेंट हैं, तो टोटल में से ये पार्ट हटा दो तो बचेगा क्या, बाहर वाला पार्ट। तो बेटा ये तो ऐसा पार्ट हो गया कि अब तुम मजे से कर दोगे, मजे से कर दोगे। आई शाबाश। तो बेटा टोटल तुमको पता ही है कितने थे, टोटल कितने थे 600, और यूनियन का तुमको फॉर्मूला पता है, यूनियन का तुमको फॉर्मूला पता है, तो एन ऑफ टी कितना है भैया 150, एन ऑफ सी कितना है 225, और इंटरसेक्शन कितना है 100। तो ये आ गया तुम्हारा आंसर। सर ये सवाल तो कोई भी कर लेता है, मानते हो चैट में, अब तो अब तो समझते हो ना सर ये सवाल तो अब बैठे बैठे भी कर देंगे, सोए सोए भी कर देंगे। Tell me in the chat yes और नो। ये सवाल तो बैठे बैठे भी कर देंगे, थोड़ा मसाला लगाओ सर, बढ़िया वाला सवाल लेके आओ। Tell me in the chat do you want good concept now. Basic से सारे तैयार हो गए, लेके आए मसालेदार। अब बोलो चैट में फटाफट मसालेदार चीज लेके आए बढ़िया वाली, ये बेसिक सबको क्लियर हो गए। तो जरा ये पढ़ो बेटा, तुम्हारे लिए मसाला नंबर वन, मसाला नंबर वन पढ़ो, पहले पढ़ लो फिर बताता हूं क्या चीज है ये। In a school, if 15 teachers teaches math and 25 teach physics and total number of teacher 30 है, then try to say, see, intersection को 10 तो होना पड़ेगा। ये कितनों को समझ आता है? फटाफट चैट में बताओ, कितनों को समझ आता है? फटाफट चैट में बताओ। पहले बता तो दो, ऐसे क्यों बता रहा हूं मैं? ऑब्वियस ही बात है, मानते हो? ऑब्वियस ही बात है यार। पंद्रह पंद्रह टीचर मैथ पढ़ा रहे थे और 25 टीचर जो हैं फिजिक्स पढ़ा रहे थे, यानी कि अगर ये सारे अलग अलग होते तो टोटल कितने टीचर हो जाते? 40। टोटल कितने टीचर हो जाते? 40। पर हमारे पास तो टोटल टीचर ही 30 हैं भैया, 10 टीचर ज्यादा हो गए। इसका मतलब पक्की बात है इनमें 10 ऐसे हैं जो कॉमन हैं। अब चमक गया सबको, चमक गया तो चैट में पहले वीएलओपी लिखो। यस बेटा सूर्यांश, सेशन बड़े होंगे 2 से 2.5 घंटे के बीच में, और एक पूरा टॉपिक को निपटाया जाएगा ताकि आपको मल्टीपल शिफ्ट में ना आना पड़े, एक ही शिफ्ट में पूरा टॉपिक निपटा दिया।
यस, तो जब भी आपका टोटल जो है भैया वो एक्चुअल टोटल से बढ़ जाए तो पक्की बात है जो एक्स्ट्रा वाले हैं वो कॉमन में आने चाहिए। अच्छा तो बेटा सवाल पढ़ें जरा, जरा सवाल, आ, ये रिमार्क मैं बताता हूं, आगे आओ, सवाल पढ़ो। ए पार्ट, ए पार्ट को जरा ध्यान से देखिए बेटा। ए में है पांच, बी में है दस, तो टोटल पंद्रह टीचर होते अगर सारे अलग अलग हैं। पर सवाल में गिवन है कि टोटल टीचर ही आठ हैं, टोटल टीचर ही आठ हैं, तो बताओ कितनों को कॉमन होना ही पड़ेगा, कितनों को कॉमन होना ही पड़ेगा बता दो फिर। अब ए इंटरसेक्शन बी का मिनिमम कितना वैल्यू होगा भैया? इतनों को तो कॉमन रखना ही पड़ेगा, सेवन, सेवन को कॉमन होना पड़ेगा। परफेक्ट, बड़ा आसान हो गया। अगर मैं तुम अब अब दिमाग लगाना, अगर मैं तुमको इंटरसेक्शन का मैक्सिमम वैल्यू पूछता तो क्या करते? ए में है पांच एलिमेंट, बी में है दस एलिमेंट, मैं कह रहा हूं मैक्सिमम पॉसिबल इंटरसेक्शन कितना है, मैक्सिमम पॉसिबल इंटरसेक्शन। बच्चे सेवन में कर, अरे ना फाइव, भैया ये छोटा सेट है और ये बड़ा सेट है, इसमें मैक्सिमम कॉमन कब आएगा? जब ये छोटे वाला इसके अंदर आ जाएगा, और जब ये अंदर आ जाएगा तो यही तो मैक्सिमम पॉसिबल हो सकता है। यस, तो एक छोटे और बड़े में मैक्सिमम कॉमन क्या हो सकता है? छोटे वाला, छोटे वाला। शाबाश शाबाश। अब जरा बेटा बी पार्ट पे, ऊपर चलो, बी पार्ट पे आओ, बी पार्ट पे यार मेरे पास टोटल पंद्रह बने, यूनियन ट्वेंटी, यूनिवर्सल ट्वेंटी है। यार बी पार्ट में बताओ, यहां पे तो ये चीज टोटल से है ही कम, टोटल से है ही कम। टोटल पंद्रह टीचर बन रहे हैं और तुम्हारे पास स्कोप ट्वेंटी का है, तो मिनिमम कॉमन कितना होगा? जीरो। ओए मैक्सिमम लिख दिया, मिनिमम, मिनिमम कॉमन कितना होगा? जीरो। अब तो एक्स्ट्रा पड़े हैं मेरे पास, मुझे कॉमन डालने जरूरी नहीं है, मुझे कॉमन डालने जरूरी नहीं है। शाबाश। तो बेटा ये पढ़ो, अगर आपका N A plus N B universal से ज्यादा हो जाए तो जो ज्यादा है ना वो कॉमन होना चाहिए मिनिमम। अगर ये N A plus N B universal से कम है तो फिर मिनिमम वैल्यू जीरो ही होती है। मैं क्या अच्छा गए, ये एक बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है बेटा, बड़ा इंटरेस्टिंग। इस क्वेश्चन के बाद टोटल तीन सवाल बचे हैं, इस क्वेश्चन के बाद टोटल तीन सवाल और पूरा चैप्टर निपट गया, क्योंकि इसके बाद अब शुरू हो जाएंगे तीन वाला सवाल, तीन सेट वाले सवाल। ये बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है, नजारे आएंगे, ध्यान सुनना। There are 25 students, every student reads 10 newspaper. अच्छा, बस मेरे साथ साथ चलो, यानी कि टोटल मेरे साथ चलना, टोटल इतने न्यूज़पेपर पढ़े जा रहे हैं, यस और no. There are 25 students, every student reads 10 paper, यानी कि टोटल इतने पेपर पढ़े जा रहे हैं। अच्छा, and each newspaper is read by 5 student. ओ, इसका मतलब जब मैंने टोटल गिने तो मैंने एक एक पेपर को पांच बार गिन लिया, यस और no, tell me in the chat. जब मैंने टोटल बनाए तो मैंने एक एक पेपर को पांच बार पढ़ा, क्योंकि एक पेपर जो है पांच बच्चे पढ़ रहे हैं। तो this is the number of newspapers. आगे न जा रहे, ये मैंने बेस बनाया है अगले वाले कैंट क्वेश्चन का, ये मैंने बेस बनाया है अगले वाले कैंट क्वेश्चन का। तो 25 स्टूडेंट थे, सारे 10-10 पेपर पढ़ रहे थे, तो टोटल पेपर 25 इंटू टेन होते। पर फिर बताया गया हर एक पेपर पांच बार पढ़ा जा रहा है, तो भैया total paper this divide by five हो गया। अगर ये आपको समझ आ गया तो बेटा अगला सवाल देखो, जो कि प्रीवियस ईयर है, बेसिकली मैंने मेंशन नहीं किया, it's a previous year question. Total 30 sets हैं, टोटल 30 sets हैं, सब में पांच पांच एलिमेंट हैं, सब में पांच पांच एलिमेंट है। अच्छा, तो यानी कि इतने एलिमेंट्स होने चाहिए थे, ध्यान सुन लो, इतने एलिमेंट होने चाहिए थे। फिर पता लगा हर एक एलिमेंट 10 बार रिपीट हो रहा है, सुनते रहो, हर एक एलिमेंट 10 बार रिपीट हो रहा है, तो अच्छा इतने एलिमेंट हैं। जिसको पिछला सवाल समझ आ गया वो ये कंसेप्ट समझ पा रहा है। आगे आ जाओ, it is given to be, मैं पूरा सवाल बाद में कंक्लूड करूंगा, अभी जो बोल रहा हूं बस वो सुनो। B, B one, B two, so on to B N, N sets हैं, अच्छा, और सब में तीन एलिमेंट हैं, तो भैया एन सेट है, सब में तीन एलिमेंट हैं, इतने होने चाहिए थे। फिर बोला गया हर एक एलिमेंट 9 बार आ रहा है, हर एक एलिमेंट 9 बार आ रहा है, तो भैया इतने होने चाहिए, और हमें गिवन है कि दोनों बराबर हैं, तो यहां से मैं एन निकाल सकता हूं। अब सुनो, सवाल को कंक्लूड कर रहा हूं, ध्यान से सुनना। Suppose that A1, A2, so on to A30 are 30 sets, each with 5 elements, okay. B1, B2, so on to Bn are n sets, each with 3 elements. ठीक है, तो ये 30 सेट है, सब में 5 5 एलिमेंट्स हैं, और ये एन Sets है, सब में थ्री थ्री एलिमेंट्स हैं। फिर बोला गया इन दोनों का यूनियन सेम है, इन दोनों का यूनियन सेम है, यानी कि टोटल एलिमेंट्स इसमें जो आ रहे हैं that is same as इसके जो टोटल एलिमेंट्स हैं। अच्छा, यानी कि दोनों गिवन है इक्वल। अब सुनो, and each element of this union belongs to 10 AIs। तो अब समझ रहे हो कि जब तुमने 30 इंटू फाइव किया था, तुमने हर एक एलिमेंट को 10-10 बार गिना, क्योंकि हर एक एलिमेंट 10 बार आ रहा है AI में, तो टोटल एलिमेंट्स क्या हो जाएंगे 30 इंटू फाइव बाय टेन। पिछले ही सवाल वाला लॉजिक है सुहाना जी, पिछला सवाल समझा आपने? यस। एंड इसी यूनियन में जो एलिमेंट्स हैं वो 9 बार बी में आ रहा है, it's present 9 of BJs. तो इसके जब आपने टोटल एलिमेंट गिने थ्री एन, वहां पे आपने हर एक एलिमेंट को 9 बार गिन लिया, क्योंकि हर एक एलिमेंट 9 बी में बैठा हुआ है। तो टोटल एलिमेंट्स कितने बने, एन इंटू थ्री बाय नाइन। तो यहां से आपके पास एन आ जाएगा जो भी है। इसी के साथ एक छोटी सी स्टोरी याद आई। एक बच्चा सिद्धार्थ कपूर, बहुत ही प्यारा सिद्धार्थ राजपूत, पेड कैंडिडेट है, बट इस पेड कैंडिडेट के लिए मेरे पास एक बड़ा ही प्यारा स्टोरी याद आई। एक बच्चा कहता मैं ना बेस्ट टीचर से पढ़ूंगा, मैं सारे टीचर ढूंढ मारूंगा। हो सकता है मैंने स्टोरी पहले सुनाई हो, पहले सुनाई तो मुझे बता देना। वो गया पहले टीचर के पास, देखा मजा नहीं आया, दूसरे टीचर के पास, तीसरे टीचर के पास, चौथे टीचर के पास, चार पांच टीचर के पास जा आया। शाम को अपने दोस्त को मिला, दोस्त कहता मिला बेस्ट टीचर? बच्चा कहता पहले में ये अच्छा था ये बुरा था, दूसरे में ये अच्छा था ये बुरा था, तीसरे में ये अच्छा था ये बुरा था, पांचवे में सब अच्छा था। तो कहता तूने वहां ज्वाइन कर ली? कहता नहीं यार। क्यों? क्योंकि उसको मैं नहीं अच्छा लगा। Right, exactly exactly Krishna, but ऐसे वर्ड नहीं यूज करने। Okay, God bless you. So हम सबको सीखना है, इन चीजों से इफेक्ट नहीं होना है। आपको लोग क्या बोले क्या नहीं बोले, आप पढ़ोगे बस, राइट, पढ़ना है आपने। तो आओ पिछले सवाल पे फोकस करो। यहां पे आपने सीखा था कि यार 25 स्टूडेंट सारे पढ़ते हैं 10-10 न्यूज़पेपर, तो टोटल न्यूज़पेपर इतने होने चाहिए थे। बट बाद में पता लगा हर एक न्यूज़पेपर 5 बार पढ़ा जा रहा है, तो आपने ये काउंटिंग करते वक्त हर एक पेपर को 5 बार गिन लिया, तो एक्चुअल काउंट क्या होगा, डिवाइड बाय 5। एक्चुअल काउंट होगा divide by 5। Love you to बेटा। सेम यहां पे हुआ, 30 Sets थे और उस सब में 5-5 एलिमेंट्स थे, तो टोटल एलिमेंट इतने होने चाहिए थे। पर बाद में बताया गया हर एक एलिमेंट 10 बार आ रहा है, 10 एआई में आता है, एक एलिमेंट 10 एआई में आ रहा है। तो जब आप इसके टोटल एलिमेंट गिन रहे थे तो आपने एक एक एलिमेंट को 10-10 बार गिन लिया, तो एक्चुअल काउंट क्या होगा, डिवाइड बाय 10।
Same for this, equate किया और एन निकाल लिया। इस सवाल पे जाकर 5 से 10 मिनट और लगाने हैं आपको पिछला सवाल को पूरा फील करने के बाद, पिछले सवाल को पूरा फील करने के बाद इस पे 5 मिनट और लगाने हैं आपने, ठीक है। ओके बेटा, लास्ट कैटेगरी ऑफ क्वेश्चन, दो सवाल करेंगे, सेशन खत्म, पूरे कॉन्सेप्ट Sets के खत्म। गॉड ब्लेस यू ऑल। तीन सेट, तीन सेट की पहले बात सुनो बेटा। जब भी आप तीन सेट का सवाल करेंगे, सबसे पहले तो तीनों सेट ऐसे बनाने हैं। यस बेटा, DPP मिलेगा बेटा, DPP हर एक सेशन का मिलता है। सुनो मेरी बात, तीन सेट हमेशा ऐसे बनाने हैं। सर अगर इंटरसेक्शन ना हो, नहीं होगा तो वहां पे जीरो कुछ नहीं लिखेंगे, पर बनाने ऐसे ही हैं। चैट में लिख दो ऐसे ही बनाएंगे, बोलो चैट में लिख दो ऐसे ही बनाएंगे। ए और बी आपस में ऐसे कट करेंगे और सी इन सबको कट करता हुआ बनाया जाएगा। लिख दो ऐसे ही बनाएंगे। ध्रुव डोंट वरी, बस बेटा 5 मिनट्स और है बेटा, ठीक है, ऐसे ही बनाएंगे। ये लास्ट कंसेप्ट आ गया है, ऐसे ही बनाएंगे, ठीक है। चाहे आपको गिवन हो कि ए बी अलग अलग एंड में डिसजॉइंट है, डिसजॉइंट है तो यहां पे जीरो लिख दो, यहां पे जीरो लिख दो, कि इसमें कुछ कॉमन नहीं है, बट बनाना ऐसे ही है। अब सुनो मेरी बात, अगर मैं बेटा आपसे पूछूं number of elements in only A, तो अब मुझे बताओ क्या है आंसर। ओनली ए बताओ, एक्स वन, एक्स वन है ओनली ए, ओनली ए। अब मुझे बताओ, ये ना तो ये मैं लिख देता हूं, ए क्या है बेटा? ए है ये पूरे का पूरा। ए आएगा x one plus x four plus x six plus x seven, ये मैं बता देता हूं। अब तुम्हारी बारी क्या है, मुझे पता लग गया कि ये तुमको पता है। अब बेटा मैं पूछ रहा हूं एक अच्छे वाला सवाल, अब सोच के बताना, जल्दी मत करना। N of, N of only one of A B और C, only one of A B और सी, ऐसे कितने एलिमेंट्स हैं? अब बताओ, number of elements in only one of A B और C, only one of A B और सी। यहां बच्चे गलती कर गए, कई बच्चे एक्स सेवन लिख गए। बेटा एक्स सेवन तो ए बी एंड सी में है, A and B and C वो एक्स सेवन है। मैंने पूछा only one of, only one of मतलब या तो सिर्फ ए में है, या सिर्फ बी में है, या सिर्फ सी में है। आया समझ?
आ गया समझ? ओनली वन का मतलब या तो सिर्फ ए में है या सिर्फ बी में है या सिर्फ सी में है। अगर समझ आया तो अब ये बताना, ये आ गया तो मैं कहा तुमको नजारे आ जाएंगे। ये रहा मेरा सवाल, ओनली टू ऑफ ए बी और सी, ओनली टू, ओनली टू में बताओ कौन कौन से हैं, ये बताओ, अब लगेगा जोर। ओनली टू, सिर्फ दो में होने चाहिए, ना तो एक में ना तीन में, ना तो एक में ना तीन में, ओनली टू में होने चाहिए। वो छा गए सर जी, एक्स फोर ये ओनली ए एंड बी में है, सर जी एक्स फाइव ये ओनली बी एंड सी में है, X six only A and C में है। तो ओनली टू का मतलब दो के इंटरसेक्शन में होना चाहिए, तीसरा नहीं बीच में आना चाहिए। तो ये आ जाएगा एक्स फोर, एक्स फाइव और एक्स सिक्स। तो ओनली वन ओनली टू का मतलब समझ सबको आ गया? फटाफट बता दो अगर समझ आ गया बेटा तो अब बारी आ गई सवालों की। पढ़ो सवाल, पढ़ो सवाल, पढ़ो सवाल। डू यू एग्री? इस सवाल में सारा डेटा एक साथ दिया हुआ है, सब कुछ देखो, और जो पूछा भी है वो बहुत ही डायरेक्ट चीज पूछी गई है। देखो मैं मार्क करवा रहा हूं, देखो मार्क करवा रहा हूं, आओ। 21 आर बास्केटबॉल टीम, लो जी एन ऑफ बी दिया हुआ है 21, 26 hockey team, N of H दिया हुआ है 26, 29 फुटबॉल, फुटबॉल दिया हुआ है 29, 14 hockey and basketball, hockey and basketball कितना है भैया, कितना था भाई 14। इस सवाल में सब कुछ बहुत डायरेक्ट डायरेक्ट दिया हुआ है। 15 play hockey and football, hockey and football 15, 12 play football and basketball, वो देख रहे हो सब कुछ दिया हुआ, फुटबॉल एंड बास्केटबॉल कितना 12, और 8 play all the games, 8 play all the games, basketball, hockey and football. पूछा क्या है बेटा, पूछा क्या है, जो वो सबसे आसान चीज पूछ सकता है, टोटल नंबर ऑफ प्लेयर्स। सबको समझ आ गया? दिस इज द सम जहां पे आपको फॉर्मूला लगाना चाहिए, हॉकी, फुटबॉल, बास्केटबॉल, फॉर्मूला लगाना चाहिए। बस मुझे इतना बता दो, ये समझ आ गया कि इस सवाल में फॉर्मूला लगाना चाहिए क्योंकि सब कुछ गिवन है और जो पूछा है वो डायरेक्ट फॉर्मूला है।
जैसे हमने दो के इंटर दो वाले सवाल में ये किया था, अगर जो चीज पूछी गई है वो बहुत डायरेक्ट है, always go for formula, always go for formula. और इसको फॉर्मूले को याद करने का तरीका बहुत आसान है। सिंगल सिंगल वाले ऐड होंगे, फिर दो दो वाले सब्ट्रैक्ट हो जाएंगे, फिर तीन वाला ऐड हो जाएगा। बड़ा आसान, सिंगल वाला ऐड, डबल वाला सब्ट्रैक्ट, ट्रिपल वाला ऐड। ये आगे समझ, फॉर्मूला लगा दोगे परफेक्ट, डायरेक्ट फॉर्मूला, सारी वैल्यूज पता है आपको। आज का आखिरी सवाल और पूरा सेट्स खत्म। अगर जो चीज पूछी गई है वो ऐसी है, अब देखो आएंगे नजारे। How many players play exactly one of the game? बोलो, सवाल पढ़ते नहीं जा रहे, आए नहीं आए, पहले ये बताओ। सॉल्यूशन देख के और भी नजारे आएंगे, क्योंकि ये सॉल्यूशन 15 सेकंड से ऊपर का नहीं है। No formula required, no formula required, orally हो जाएगा, पटाक पटाक पटाक। पहले सवाल पढ़ के मजा आ गया एग्जैक्टली। तो सुनो मेरी बात, अगर एक ऐसी चीज पूछ ली गई है तो फॉर्मूला नहीं लगाना। बहुत सारी बुक्स में इस सवाल को भी कुछ फॉर्मूले से टेढ़ा मेढ़ा करके करते हैं, नहीं लगाना फॉर्मूला। जो करना है सुनो, मैं बता रहा हूं आपको। बताया गया है तीन सेट्स ऐसे बनाए जाते हैं, बता दिया मैंने पहले। अब तुमको जो स्किल सिखाने लगा ना, वो स्किल सीखना अभी नजारे आएंगे तुमको। Cricket, hockey, badminton, cricket, hockey, badminton. बेटा प्लीज ध्यान से सुनना, मैं तुमको सिखाने लगा हूं वेन डायग्राम को फिल कैसे करते हैं। अगर तुमने ये सीख लिया, जितने भी जितने भी तीन सेट्स वाले सवाल होते हैं ना, तुम ऐसे ऐसे कर दोगे, ऐसे ऐसे। जितने भी तीन सेट्स वाले सवाल होते हैं ऐसे ऐसे कर दोगे। सुनो मेरी बात, हम मैं फिलिंग करने लगा हूं। फिलिंग मतलब इन सब की वैल्यूज डालने लगा हूं, इन सब की वैल्यूज डालने लगा हूं। ऑफ कोर्स बाहर भी हो सकता है, इन सब की वैल्यूज। अब सुनो वैल्यूज कैसे डाली जाती हैं। एक ही गुरमंत्र है, एक ही गुरमंत्र, और वो गुरमंत्र क्या है? हमेशा यहां से शुरू होना है, हमेशा यहां से शुरू होना है, बस ये गुरमंत्र है। ये करोगे सवाल खत्म हो जाएगा। तो सबसे पहले मुझे सवाल पढ़ के बताओ, उस व्हाइट वाले पार्ट में कितने एलिमेंट्स हैं, पढ़ के बताओ। व्हाइट वाले पार्ट में कितने एलिमेंट्स हैं बता दो। Sir ji two play all the games, ये टू है। अब आ रहा है अगला स्टेप। सर आपने गुरु मंत्र दिया कि सबसे पहले ये भरना है, सर उसके बाद सुनो मेरी बात, उसके बाद आपको ये भरना है, ये भरना है, ये भरना है। यानी कि बेसिकली मैं ये सिखा रहा हूं, अंदर से शुरू होके बाहर की ओर जाना है, अंदर से शुरू होके बाहर की ओर जाना है। मुझे चैट में बताओ ये जो पूरा पार्ट है, do you all agree this is B intersection C? And if you agree तो मुझे बताओ B इंटरसेक्शन C में कितने एलिमेंट्स हैं? B इंटरसेक्शन C में कितने एलिमेंट्स हैं ये बताओ बस। B इंटरसेक्शन C, देखो देखो बैडमिंटन एंड क्रिकेट कहां पे है? ये रहा, five play badminton and cricket. अब सोच के बताना, जल्दी मत करना बेटा। अगर ये पूरा जो है वो फाइव है तो मुझे बता दो यहां पे कितना आएगा, इस डॉट पे कितना आएगा? पूरे वाला रेड जो है फाइव है तो वो डॉट पे कितना आएगा, बस ये बता दो। कुछ बच्चे आंसर भी बता रहे हैं, आंसर मत बताओ बेटा, जो पूछ रहा हूं वो बताओ। एग्जैक्टली सर जी ये पूरा है फाइव, इनमें से दो तो यहां पे खर्च हो गए, यहां के लिए बचे तीन, तो यहां पे आएगा थ्री। आगे न जा रहे, अब फिर आगे आ जाओ, इधर आ जाओ। ये देखो ये पूरा है बी इंटरसेक्शन एच, ये पूरा है बी इंटरसेक्शन एच। जरा बताइए बी इंटरसेक्शन एच कितना है बेटा, बताइए। Okay Saumya, B intersection H कितना है जरा बताइए। बी और एच ये रहा, two play hockey and badminton. अब आ रहे तुमको नजारे, अब देखना डबल नजारे आएंगे। अब सोच के बताना, ये पूरा जो है वो टू होना चाहिए, यहां पे टू आ चुका है, तो ये ब्लू डॉट कितना होना चाहिए? जीरो होना चाहिए। आगे बात समझ? अरे सही बात है सर, ये पूरा ब्लू जो है ये टू होना चाहिए, टू तो खर्च हो चुके हैं तो यहां के लिए जीरो बचा। तो मैंने कहा था ना, बनाना हमेशा कट करते हुए ही है, अगर कुछ नहीं होगा वहां पे जीरो लिख दो या खाली छोड़ दो। अच्छा ये दोनों काम। अब बेटा इस डॉट की वैल्यू खुद ही बता दो जो बचा है, ये बचा गया अब ये ये ये। सी इंटरसेक्शन एच कितना है? C intersection H <clears throat> five, five है क्रिकेट एंड हॉकी, दो खर्च हो गए, यहां बचे तीन, यहां बचे तीन। अब आखिरी सवाल पूछ रहा हूं, सोच के जवाब देना। अब कलर कौन सा ले, सारे कलर तो यूज कर दिए माशाअल्लाह, ये ले लेते हैं पर्पल। सवाल पढ़िए और मुझे ये बताइए क्रिकेट में कितने हैं? क्रिकेट ये रहा पूरा क्रिकेट, क्रिकेट में कितने हैं? क्रिकेट बताइए, क्रिकेट, क्रिकेट बताइए, क्रिकेट में कितने हैं? पूरे क्रिकेट में कह रहा हूं, पूरे क्रिकेट में कितने हैं? पूरे क्रिकेट में है टेन, पूरे क्रिकेट में टेन है।
बेटा अगर पूरे क्रिकेट में टेन है तो यहां पे कितने बचे ये बता दो। पूरे क्रिकेट में टेन है तो यहां कितने बचे, यहां कितने बच गए बस ये बता दो। टू बच गए सर। सर जी ये पूरा क्रिकेट टेन था, इन टेन में से एट तो खर्च हो गए, एट तो खर्च हो गए, यहां बचे टू। तो मेरे ख्याल से अब सीधे बात कर लेते हैं। <clears throat> अब तो कलर भी बेटा हम we are running out of colours, कोई और कलर बचा है, डार्क ब्लू बचा है। ये पूरा, ये पूरा एच है। हॉकी में थे फिफ्टीन, टोटल फिफ्टीन थे, पांच खर्च हो गए, यहां बचे दस। अब ये मैं कहा येलो यूज कर लेते हैं, और कलर बचा नहीं है। ये पूरा बैडमिंटन है, पूरे बैडमिंटन में थे टोटल ट्वेंटी, ट्वेंटी में से पांच खर्च हो गए, बचे पंद्रह। समझ पा रहे हो? सारा डाटा फिल हो गया। सवाल में गिवन था कि every student plays some game. अब बताना नजारे अब आएंगे। Do you answer, answer, do you agree? अगर ये लाइन गिवन ना होती तो मेरे को बाहर भी काउंट करना पड़ता। Tell me in the chat yes और नो। लाइन गिवन ना होती तो मैं बाहर भी काउंट करता। छा गए गिवन है तो बाहर नहीं जा रहा, बाहर जाने की जरूरत नहीं है, कोई बचा ही नहीं है अब, अब कोई बचा ही नहीं बाहर। अब जो पूछा है बताओ। Exactly one of the games, only badminton, only cricket, only hockey. This is your answer. <laughs> God bless you बेटा, I love you, love you very much. अब तुम मुझे बताओ, इसी में मैं गेम चेंज कर रहा हूं, इसी में गेम चेंज कर रहा हूं। What is the answer of only two of the games? How many students play only two of the games? Tell me the answer. How many students play only two of the games? Six. Sir जी ये वाले थ्री जो हैं ओनली बैडमिंटन एंड क्रिकेट, ये वाले three only cricket and hockey, ये वाले zero only badminton and hockey. तो थ्री प्लस थ्री ओनली टू, तीसरा नहीं आना चाहिए। तो इसके साथ अब सुनो मेरी बात, इसी का एक बड़ा भाई मैंने DPP में डाला हुआ है, इसी का एक बड़ा भाई DPP में डाला हुआ है। उसमें मैंने क्या किया, तुमको पूरा कंफ्यूज किया हुआ है। मैंने ये वैल्यू सवाल में बताई नहीं हुई, DPP में क्वेश्चन है, मैंने ये सवाल वैल्यू सवाल में बताई नहीं हुई। अब जब तुम वो क्वेश्चन शुरू करोगे DPP का, तुम कहोगे सर ने तो बताया था सबसे पहले ये भरना है, फिर इसके बाद यहां पे जाना है, फिर उसके बाद यहां पे जाना है, पर अगर ये पता ही नहीं है तो कैसे चलेंगे?
हिंट अभी दे रहा हूं, करना तुमने घर पे है। वेरी गुड, शुरू यहीं से करना है। अगर सवाल में नहीं गिवन है इसको कुछ एक्स मान लेना, एक्स मान लेना, एक्स को लेके अगले पूरे भर देना, आंसर आ जाएगा। वेरी गुड सुजल, शुरू यहीं से होना है। गिवन है तो लिख दो, नहीं गिवन एक्स मान लो। शुरू यहीं से करना है और बाहर की ओर जाना है और नजारे करने हैं। इसको कहते हैं sets. So your complete sets is over, all the varieties taken care of. और इसके साथ ही मैं फिर से बता दूं, जितने भी बच्चों ने सब्सक्रिप्शन ले लिया है, सेकंड थर्ड मई के आसपास चेक करना शुरू कर देना, मेरे माइक्रो कोर्स लॉन्च होने शुरू हो जाएंगे। तुम सारे के सारे मेरे को मेरे माइक्रो कोर्स में चाहिए। I literally want to interact with you all. मुझे काफियों के नाम तक याद हो चुके हैं, तो मैं देखूंगा वहां पे तुम मुझे दिखते नहीं दिखते, ठीक है। तो सारे बच्चे मुझे यहां चाहिए। आ, आपको आ, अपना होम पेज खोल के वेदांतु का माई कोर्स पे जाना है, वहां पे एनरोल मोर पे क्लिक करना है, तो ऐसा व्यू सामने आएगा, वहां पे आपको मेरे कोर्स दिखने शुरू हो जाएंगे। सेकंड थर्ड मई के आसपास दिखने शुरू होंगे, ठीक है। हो सकता है एक आधा दिन आगे पीछे हो जाए, बट इसके आसपास दिखने शुरू हो जाएंगे। कोर्सेज प्लान हो चुके हैं, सिस्टम में जा चुके हैं, बस एंट्रीज डलनी रह गई हैं। ओके, तो वहां पे हम मिलेंगे सारे के सारे। और जिन्होंने सब्सक्रिप्शन नहीं लिया, of course go for subscription. अपनी तैयारी को और भी स्ट्रांग बनाओ। अब टाइम आ गया कि मैं इसकी डिटेलिंग कर दूं, किसी का कोई डाउट है तो मुझे पूछ लेना। अरे क्रिएटर प्लीज ऐसा मत कहो बेटा, God bless you, I love you very much. Okay, I am happy being a human being and I am very happy being your teacher. So lucky and so happy to see that my students are so courteous and you know positive. God bless you, I love you बेटा। सो uh, अगर हम सब्सक्रिप्शन की बात करें तो उसमें लाइव इंटरेक्टिव क्लासेस होती हैं, जिसका कि एक नज़ारा मैं आपको भी दिखा भी देता हूं अगली स्लाइड पे। पोस्ट क्लास कंटेंट जो है आपको हार्ड कॉपी मिलता है। हर एक चैप्टर में जब क्लासेस लगती हैं तो हर एक सेशन के लिए एक असाइनमेंट मिलता है और हर एक चैप्टर के लिए एक बुकलेट मिलती है जिसमें चार एक्सरसाइजेज होती हैं डिफरेंट डिफरेंट लेवल की। और जब आप पूरा सिलेबस खत्म करते हैं तो रिवीजन मटेरियल अलग से होता है जो कि आपको ट्वेल्थ ट्वेल्थ में मिलेगा। तो इलेवेंथ का पूरा सॉल्विंग करेंगे, ट्वेल्थ पूरा सॉल्व करेंगे, फिर रिवीजन होगी, रिवीजन का मटेरियल अलग होगा, तो आपको सा, सारा का सारा मिलेगा। ओके, फोर्टनाइटली आपके टेस्ट होंगे। और यहां पे एक बात बता दूं, एक आपका बेंचमार्क टेस्ट के नाम से साल में तीन बार टेस्ट होगा, जहां से आपकी जो लर्निंग आउटकम है वो कितना इंप्रूव हो रहा है ये चेक किया जाएगा और आपको बताया जाएगा कि आपकी लर्निंग में कौन सा पार्ट ठीक जा रहा है, कहां पे आप अटक रहे हो और उसके लिए अच्छे मेजर कौन से हैं ठीक करने के लिए। प्रॉपर साइंटिफिक बेंचमार्क टेस्ट बनाते हैं यहाँ पे हम, इसी साल से शुरू किया है। एक प्रॉपर टीम है बहुत बड़ी लर्निंग आउटकम की जो उन टेस्ट को डिजाइन करती है और आपको वो लेगी test, right. Then of course doubts रहते हैं इन क्लास। मैंने बताया था टू टीचर मॉडल होता है बेटा, एक मैं हूं पढ़ा रहा हूं, साथ में बहुत सारे टीचर बैठ के डाउट लेते हैं आप सबके, बहुत सारे टीचर डाउट लेंगे आपके, ताकि क्लास में कोई डाउट रह ना जाए। This is one of the best thing जो मुझे लगती है, क्योंकि ऑनलाइन टीचिंग में सर्टनली जब बच्चा घर से पढ़ रहा होता है उसको एक ना, वो एंग्जाइटी होती है, मेरा डाउट रह ना जाए, मैं डाउट कैसे पूछूं, क्योंकि वो चैट पे लिख रहा है, कभी कुछ कर रहा है। यहाँ पर एंग्जाइटी नहीं होगी। डेडिकेटेड टीचर्स बैठे होंगे जो आपके डाउट ले रहे होंगे, एक मेन टीचर के अलावा, राइट। ऑफ कोर्स ये टीचर आपको अनम्यूट भी करेगा, ये भी डाउट लेगा, पर साथ में बहुत सारे टीचर और भी डाउट लेंगे, ठीक है। टाइम टाइम पे पीटीएम होती है एज पर रिक्वायरमेंट। जैसे कि मैंने कहा था, मैं एक दिखा भी देता हूं मेरी क्लास दिखती कैसी है, राइट। तो हम जब सारे माइक्रो कोर्स में मिलेंगे मेरे जवानों, सर हर एक चैप्टर के माइक्रो कोर्स होंगे आपके। सूजल हर एक के तो नहीं होते, अब माइक्रो कोर्स ना अलग अलग तरह के लॉन्च करता हूं मैं। कई बारी मैं सॉल्विंग के माइक्रो कोर्स लॉन्च करता हूं कि मुझे पता है आपका चैप्टर खत्म हो गया है, उसका सॉल्विंग का एक कोर्स लॉन्च करता हूं। कई बारी एक ऐसी टेक्निक्स जो कहीं भी पढ़ाई नहीं जाती पर वो लर्निंग में हेल्प बहुत करती हैं, उन टेक्निक्स का लॉन्च करता हूं कोर्स। कई बारी टेंथ के कंसेप्ट होते हैं जो बच्चों को इलेवंथ में तंग कर रहे होते हैं, उनका एक अलग से लॉन्च करता हूं माइक्रो कोर्स। तो मैं सारे ऐसे माइक्रो कोर्स लॉन्च करूंगा जो आपकी लर्निंग को कंप्लीट बनाएंगे, राइट। ऐसे माइक्रो कोर्स लॉन्च करता हूं मैं। सो टिपिकली जब मैं क्लास में पढ़ाता हूं बेटा, मुझे वैसे यूज करना आता नहीं है, पीपीटी पे वीडियो कैसे चलाते हैं भाई, कैसे चलाते हैं, चल जाए यार गुस्सा ना खा भाई, किसी को आता है कैसे चलाते हैं, यहां से चलता है, हाँ यहां से चलता है। तो जब आप सारे मेरे को मिलेंगे सब्सक्रिप्शन में तो आपको ऐसा चेहरा मेरा यहां दिखेगा। चाहो तो ये चेहरा यहां भी आ जाता है बड़ा करके, जब टीचर को सिर्फ बात करनी होती है तो टीचर अपना चेहरा यहां पे ले आता है बड़ी स्क्रीन पे। तो ऐसे पढ़ाया जाता है, नोट्स होते हैं साथ में लिख के पढ़ाया जाता है। ये सारा लिखा हुआ आप डाउनलोड कर सकते हो। पढ़ाने के बाद पोल लिया जाता है, कितनों को समझ आ गया, कितनों को डाउट रह गया। जिसका डाउट रह गया या तो वो चैट में पूछ लेता है या टीचर उसको अनम्यूट कर देता है बेटा। जैसे यहां मैंने लक्ष्य पांडे को अनम्यूट कर दिया कि पूछ भैया तेरा क्या डाउट रह गया, क्योंकि बच्चा लिख नहीं पाता कि भाई डाउट बड़ा होता है। जैसे सबके डाउट क्लियर हो गए, क्विज लिया जाता है पूरी क्लास में देखने के लिए कि भैया ठीक जा रहे हो गलती कर रहे हो। क्विज के बाद रिपोर्ट आ जाती है और जिन्होंने गलत किया है उनका डाउट क्लियर किया जाता है, थोड़ा डांटा भी जाता है, ओए तुम पढ़ते क्यों नहीं ध्यान से। फिर लीडर बोर्ड आ जाता है, क्योंकि पांच छह क्विजेज होते हैं उनके बेस पे लीडर बोर्ड बन जाता है। तो कौन कहां पे स्टैंड करता है बच्चों को इमीडिएट मिलता रहता है और वो और तैयारी करता है अगली बार के लिए। <laughs> सूजल वो भी देखते हैं, पर अभी कैसे बता सकता हूं अभी, राइट। सो एटलीस्ट मेरा पर्पज होता है कि मैं आ, बहुत सारे माइक्रो कोर्स लॉन्च करता हूं ताकि मैं बहुत सारे बच्चों से इंटरेक्ट कर पाऊं। लॉन्ग ट्रैक बैच अगर मैं बिगिनिंग में लॉन्च कर दूंगा तो होता क्या कि बेटा ये बच्चे तो पढ़ लिए मुझसे, जो महीने बाद आएंगे वो मुझसे नहीं पढ़ पाएंगे, राइट। अब हर महीने तो लॉन्ग ट्रैक लॉन्च नहीं कर सकता, कितने बैच लेंगे, राइट। दिन भर क्लास लोगे तो यूट्यूब कब होगा, यूट्यूब होगा तो वो कब होगा। सो सर्टेनली एक टीचर कितनी क्लासेस लेगा, but micro course is something जहां पे मैं सारे बैचेस के बच्चों को मिल सकता हूं, पढ़ा सकता हूं और ऐसी चीजें पढ़ा सकता हूं जो उनकी लर्निंग में बहुत हेल्पफुल है, जो कि शायद लॉन्ग ट्रैक में पढ़ानी मुश्किल है। लॉन्ग ट्रैक में तो वो आपको सिलेबस पढ़ाएंगे ना, वो आपको नाइन्थ टेंथ की वो चीज कैसे पढ़ा देंगे जो इलेवंथ में काम आ रही है, एक अलग से टेक्निक कैसे पढ़ा देंगे जो कि इलेवंथ के सिलेबस में ही नहीं है। तो माइक्रो कोर्स आपको बाय नहीं करने, when you take subscription micro course आपके लिए फ्री होते हैं बेटा।
Just click and you get enrolled. Okay, God bless you बेटा। तो ये सब चीजें हैं जो आपको सब्सक्रिप्शन में मिलती हैं and it's very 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 economical and huge results. ठीक है, बेसिकली बेटा ये रिजल्ट बताने की जरूरत भी नहीं, इतने रिजल्ट्स किसी के नहीं आते, आप जो मर्जी ऑनलाइन चेक कर लो बेटा। और ये सारे जेन्युइन रिजल्ट्स हैं, क्योंकि इनमें से बहुत सारे तो मैंने खुद पढ़ाए हैं बच्चे अपने पेड प्लेटफॉर्म पे, राइट। तो ये बहुत सारे बच्चे तो मैंने खुद पढ़े हुए, तुमको सब पता है, डाटा एग्जैक्टली एक्यूरेट है। ये डाटा ऑलमोस्ट 340 350 के पास है। Last year 548 JEE advance selection. बेटा ये जो वेदांतु है ना, ये अपने आप को इतना पक्का कर चुका है ना ऑनलाइन में, क्योंकि सात साल से वेदांतु चल रहा है ऑनलाइन में, तो वो सारी चीजें अपने आप को एक्सपर्ट बना चुका है। जो अब जो नए आ रहे हैं वो कोशिश कर रहे हैं, वो भी कोशिश कर रहे हैं, अच्छे हैं, बट वो भी थोड़ा सा बिगनिंग है, उनको कुछ साल लगेंगे वहां मैच करने में, राइट। तो अगर आपने कहीं कोचिंग ज्वाइन कर लिया फिर तो कुछ ना सोचो, वही आपके लिए बेस्ट कोचिंग है, कुछ ना सोचो। पर अगर अभी कहीं ज्वाइन नहीं की है तो आपको वेदांतु ही ज्वाइन करना है और पूरा फोकस यहीं पे करना है, राइट। ऑफ कोर्स KVPY, ये भी माइक्रो कोर्स लॉन्च होंगे, बताया था। ये चीज जो कि जगह जगह मिलती भी नहीं है, यहां पे आपको फ्री में मिलती है माइक्रो कोर्स में, क्योंकि KVPY सबको पता है कि ये नॉर्मल सिलेबस से थोड़ा हटके होता है, तो इसका भी माइक्रो कोर्स चलाया जाता है, फ्री ऑफ कॉस्ट होता है आप सबके लिए। जिसने भी सब्सक्रिप्शन लिया डायरेक्टली इसमें आएगा, एनरोल करके क्लासेस लगाएगा। तो आप मेरा पॉइंट समझ रहे हो? यस बेटा, आप ईएमआई दोगे तो बुकलेट्स मिलेंगी, डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक होता है, आराम से ज्वाइन हो जाता है बेटा सब्सक्रिप्शन। ठीक है, मैं फटाफट बता भी देता हूं कि कैसे ज्वाइन करते हैं। ओए बताऊंगा तो तो ना कि अगर ये अच्छा ओ यस, मैं कहा बंद ही नहीं हो रहा। <laughs> और अगर हम बात करें यहां बेटा कुछ नहीं करना, इसी सेशन पे क्लिक कर देना है। सेशन पे क्लिक करते ही पहले यहां लाइक दबा देना है, ठीक है। जैसे मैंने खुद भी लाइक दबाया हुआ है, मैं अपने आप को लाइक नहीं करूंगा फिर कौन करेगा बेटा। <laughs> देखो मैंने खुद भी लाइक दबाया हुआ है। ओके, पॉजिटिविटी से शुरुआत करनी चाहिए यार, बात तो ये है ना, तो खुश होके पूरी एनर्जी से शुरुआत करनी चाहिए। यहां पे आपको DPP मिल जाएगी इस सेशन की, पहले से डली हुई है आपको बेटा। Session PDF रात को आएगा, ओके, Session PDF रात को आता है। और ये रहा क्लास 11th का सब्सक्रिप्शन का लिंक, आपको लिंक दबाना है, यहां पे लिखा होगा ग्रेड 11, ठीक है। यहां से आप नीचे जाएंगे, आपको जो प्लान लेना है, सब्सक्रिप्शन के तीन मॉडल होते हैं, लाइट, क्लासिक, प्लस। सबका बैच सेम ही होता है, बट इनके फीचर्स अलग अलग होते हैं बच्चों को जो मिलते हैं। जैसे प्लस में आपको एक डेडिकेटेड पर्सनल मेंटर मिल जाता है जो आपका शेड्यूल बनाता है, आपकी एकेडमिक सॉल्विंग डाउट्स में हेल्प करता है, नॉन एकेडमिक क्वेरीज क्लियर करता है, जस्ट अ कॉल अवे, वो प्लस में होता है। इसीलिए प्लस थोड़ा कॉस्टली भी रहता है, one lakh twenty thousand for two year. So I will not say very costly, but yes little costly, जो ज्यादा अफोर्ड नहीं कर सकते, राइट। बट ये बहुत अफोर्डेबल है बेटा। Lite, lite is just fifty four thousand for two years, या बेटर होगा टिल your JEE advance.
तो बेसिकली दो भी नहीं बेटा, ढाई साल हो जाते हैं, क्योंकि आजकल एडवांस बहुत लेट होता है, आजकल एडवांस बहुत लेट होता है। उमेर बेटा वो कर चुके हैं बेटा, उमेर कल का सेशन देखिए उसमें हो चुका है बेटा। So two years till JEE advance, right. ये दो साल की फीस है, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ तीनों सब्जेक्ट की टोटल फीस है। इसमें जेई का आपको बैच मिल जाएगा, साथ में आप सीबीएसई भी ज्वाइन कर सकते हो, ये ऑप्शनल है, फ्री ऑफ कॉस्ट, आपको अलग से पैसे नहीं देने, आपको ये ऑप्शनल मिलता है साथ में, आपको करना है साथ में ये भी कर लो। आपको लगता है कि थोड़ा बहुत मेरे को स्कूल के लिए यार बेसिक्स ना वो लिखने के तरीके भी याद करने हैं, क्योंकि थोड़ा बहुत लिखने का तरीका भी होता है। ओलंपियाड, ओलंपियाड के लिए बेटा वेदांतु ओलंपियाड स्कूल पूरा डेडिकेटेड एक पार्ट है जो ओलंपियाड की तैयारी कराता है उन बच्चों को जो डेडिकेटेड हैं, और वो कोर्स भी फ्री होते हैं, वो कोर्स भी फ्री होते हैं। So basically we are doing the best thing जो आपकी लर्निंग के लिए चाहिए। 54,000 ढाई साल बेटा, मतलब पर मंथ 2,000 भी फीस नहीं है आपकी, इतना अफोर्डेबल बनाया वेदांतु ने, राइट। एंड मेरे से मच बेटर टीचर आपको वहां मिलने वाले हैं, हो सकता है मैं भी मिलूं, माइक्रो कोर्स में बहुत जगह आपको मिलूंगा और बहुत सारे ऑसम टीचर मिलेंगे जिन पे आप डिपेंड कर सकते हो, डिपेंडेबल, ओके, ये बात है, आप डिपेंड कर सकते हो उन पे, फेथ है रखो उन पे, एक्सीलेंट। सो पीसीएम जेई साथ में माइक्रो कोर्सेज, मतलब आपकी लर्निंग के लिए जो चीज चाहिए वो 100% यहां की जाएगी, इसीलिए मैं सजेस्ट करता हूं। बट यस, सुनो मेरी बात, अगर कहीं पे एडमिशन और ले चुके हो ना, फिर नहीं सोचना, फिर ड्रामा डोल नहीं होना, मैंने गलत किया सही किया, फिर पूरा फोकस वहीं पे लगाओ, वही सबसे बेस्ट है बेटा। पर अगर अभी नहीं लिया और सोच रहे हो तो डामाडोल नहीं होना, पूरा ध्यान यहां लगाओ और इसी को सब्सक्रिप्शन लो, क्योंकि दिस इज अफोर्डेबल, सबसे बेस्ट है। नो डाउट आप चाहो तो मंथली भी ट्राई कर सकते हो, हालांकि मैं पर्सनली सजेस्ट नहीं करता कि मंथली जाओ, क्योंकि when you go for monthly no you again start doubting, judgmental, वो अभी सोच लेता हूं, नहीं, I am telling you, you will get best here. So you should go for complete course, rest is your choice. आप चाहो तो वन मंथ दे सकते हो, मर्जी आपकी है, कोई मना नहीं। मैं नॉर्मली सजेस्ट करता हूं स्टार्ट विद फेथ, अच्छा होगा, बहुत अच्छा होगा। आपको लगता है आप ईएमआई का ऑप्शन कर सकते हो, ईएमआई दे सकते हो। आपको थोड़ा बहुत फिर भी डर लग रहा है या आपको लगता है इकट्ठा पेमेंट करना मुश्किल लगता है, आप ईएमआई दे सकते हो, राइट, ईएमआई से कर जाओ, राइट। बट पूरा सब्सक्रिप्शन लो और पूरा कैंट पढ़ो। यस बेटा सूजल, मैं जानता हूं अभय महाजन सर को, मेरा भाई है, बहुत क्लोज फ्रेंड है मेरा, ठीक है, बहुत ही क्लोज फ्रेंड है। ओके, सो ये सब रहता है सब्सक्रिप्शन में। तो I want to see you all. और मैं बता दूं, मेरे माइक्रो कोर्सेज सब्सक्रिप्शन के अंडर जो है सेकंड थर्ड मई के आसपास देखेंगे और सेवन्थ एट्थ मई के आसपास शुरू होने वाले हैं। मुझे तुम सारे वहां चाहिए, ठीक है, देखने चाहिए मुझे। I want to teach you all personally as well. वहां पे अनम्यूट करके, अनकैम करके बातें करनी है तुमसे और तुमसे और नज़ारे करने हैं, ठीक। सो दैट्स ऑल, एंजॉय करो, पढ़ो, कमी कोई ना छोड़ो, पूरा फोकस करो। Okay, when I chose 11 it shows 2 year, do it will. Yes बेटा मनन, वही तो बता रहा हूं, मनन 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 वही बता रहा हूं बेटा। ये जो है ना, ये ये दो साल का फीस है पूरा। ये जो लिखा ना 54,000, it's a fees of 2 years. Please समझो इस बात को बेटा, ये दो साल की फीस है, पूरा इलेवेंथ एंड पूरा twelfth till your advance paper. ये टोटल फीस है पूरे दो ढाई साल की, वही तो बता रहा हूं। इट इज वेरी अफोर्डेबल, समझ रहे हो, पूरी फीस। और अगर अफोर्डेबिलिटी का इशू नहीं है, मैं तो कहूंगा कि गो फॉर प्लस, क्योंकि वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड भी पूरे दो साल की फीस के लिए ज्यादा नहीं है, बहुत इकोनॉमिकल है, ठीक है। तो ये आपको देखना कि आपको क्या करना है, पर ये करो, बहुत जरूरी है बेटा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उमेर बेटा, that is by the name of Cayley Hamilton theorem, okay. यहां वहां पे कैले हैमिल्टन थ्योरम के नाम से टॉपिक मिलेगा आपको जो पूछ रहे हो आप। मनन पूरा एडवांस तक करे या क्या मनन बात करते हो बेटा। Vedantu last year 548 selection in JEE advance, check करो ऑनलाइन, किसके नहीं आते। ये टिल JEE Advanced की फीस है पूरी की पूरी, आपको पूरा पढ़ाया जाएगा मेन एडवांस, और आपका एडवांस तक साथ दिया जाएगा। मैंने बताया था ना लास्ट ईयर सितंबर में जाके पेपर हुआ था, बहुत पोस्टपोन हुआ था। Vedantu was the only institute जो एंड लास्ट डे तक रेगुलर टेस्टिंग, लाइव डिस्कशन सब कुछ करता रहा था। तो आपका साथ जो है ना टिल JEE Advanced तक दिया जाएगा पूरा। इसलिए मैं कहता हूं ये दो साल भी नहीं, ढाई साल की फीस है, क्योंकि JEE Advanced होते होते ढाई साल हो जाते हैं टोटल, ठीक है। So this is all you got to know about subscription and you all got to join अगर आपने अभी तक कुछ और ज्वाइन नहीं किया है तो, ठीक है। And this is just two thousand rupees per month, JEE, CBSE, पूरे का पूरा सब कुछ है, ठीक है। So that's all for the day, love you guys. And Sujal, yes बेटा, yes it will be there, और उसी के लिए हमें को रखना पड़ेगा क्योंकि अगले सेशन का टाइम हो गया है। तो अभी फटाफट मैं सेशन बंद कर रहा हूं क्योंकि अगले सेशन का टाइम हो गया बेटा। लव यू ऑल, खुश रहो, गॉड ब्लेस यू, सीखो, मजे करो और दूसरों की मदद जरूर करो कि वो भी सीखें, ठीक है। ओके बेटा, बाय बाय, टेक केयर, खुश रहो, सीखो, एंजॉय करो, बाय बाय।